Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे दोस्तों आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो चलिए, आप जिसका वेट कर रहे थे आज हम उसका डिस्कशन लेने वाले हैं। तो हमारे CA inter GST के आरटीपी में 24 एग्जामिनेशन, इसका हम डिस्कशन लेंगे, जो यस एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन रहेगा क्योंकि आरटीपी आपने एटलीस्ट ये अटेम्प्ट की और लास्ट के एक दो अटेम्प्ट के आरटीपी रेफर करना चाहिए। वैसे अगर आपके पास मेरा क्वेश्चन होगा तो मेरे क्वेश्चन में लास्ट के सारे आरटीपीज हमने कवर किए, पर ये आरटीपी आपको एक्स्ट्रा करना पड़ेगा और फटाफट मेरे साथ कंप्लीट कर लो। अगर आप मेरे साथ कर लोगे तो यहाँ पे वन सीटिंग में कोशिश करना तो आपका बहुत अच्छे से मेरे साथ कवर हो जाएगा। आई होप आपने सारे रिवीजन वीडियोस देख लिए होंगे। रैपिड रिवीजन 4.0 इसके सारे चैप्टर्स के वीडियोस मैंने वी स्मार्ट एकेडमी के यूट्यूब चैनल्स पे डाले हुए हैं, आपको मिल जाएंगे। तो gst के रिवीजन वीडियो साथ साथ में मैंने ओके डिस्क्रिप्शन में क्वेश्चनर डिस्कशंस के वीडियोस भी आपके साथ शेयर किए हैं। अगर आपको क्वेश्चनर रिवीजन के वीडियोस चाहिए तो आप जो है आपके पास मेरी बुक होगी तो आप क्यूआर कोड स्कैन करके भी वो क्वेश्चनर्स के वीडियोस आप ले सकते हो, देख सकते हो। दोस्तों हमने क्वेश्चनर की वीडियोस तो डेफिनेटली बहुत अच्छे से डिस्कस किया, लेकिन आपकी कुछ क्वेरीज आ रही है स्पेशली क्वेश्चनर वीडियो में आरटी रिटर्न चैप्टर के क्वेश्चनर्स और प्लेस ऑफ सप्लाई के। तो मैं आपको ये बता दूं, रिटर्न चैप्टर के क्वेश्चनर्स आपको करना है क्योंकि most of the theoretical questions है, तो आपको खुद ही सेल्फ ट्राई करना है। आ, मैंने उसका रिविजन वीडियो डाल दिया, उसके बाद आपको फटाफट खुद ट्राई करना है। और प्लेस ऑफ सप्लाई के मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो मैंने क्वेश्चनर में लिए वो ऑलरेडी जो मैंने रेगुलर बैच का वीडियो आपको यहाँ पे ट्रांजिशन में वीडियो दिया था फ्रॉम ओल्ड टू न्यू, अगर आपने मेरा रेगुलर बैच का वीडियो देखा होगा तो उसमें मैंने पढ़ाते पढ़ाते वक्त ही सारे क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं। इसलिए प्लेस ऑफ सप्लाई के अगर आपको रिवाइज करना है तो आप डायरेक्टली क्वेश्चंस के क्वेश्चंस देख सकते हो जो ऑलरेडी मैंने कवर कर लिए। तो चलिए दोस्तों, आज हम आरटीपी डिस्कशन लेंगे और साथ साथ में आरटीपी डिस्कशन होने के बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपने अब ये जो आपके पास लिमिटेड टाइम पीरियड है इसमें आपने कैसे कंप्लीट करना चाहिए। So are you ready? Yes और नो? बोलिए यस सर। हाउस द जोश? तो बोलिए हाय सर। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलो अब हम आरटीपी पे आते हैं। Okay, goods and service tax. हाँ, मैं आप सभी को बता दूं कि इंस्टीट्यूट ने कल ही ये gst का आरटीपी चेंज किया है। चेंज किया मतलब उनसे कुछ गलतियां हो गई थी, कुछ इन्फॉर्मेशन उन्होंने नहीं दिया तो वो उन्होंने रिवाइज करके दिया हुआ है। तो अगर किसी के पास पुराना आरटीपी है तो वो छोड़ देना, नया आरटीपी डाउनलोड करो और ये नया आरटीपी के बेस पर हम डिस्कशन करेंगे। तो टैक्सेशन में आपको gst का ये नया आरटीपी जो इंस्टीट्यूट ने रिवाइज करके दिया है ये रेफर करना है। मैंने स्क्रीन पे जस्ट कल ही उन्होंने रिवाइज करके दिया, वो स्क्रीन पे लिया हुआ है और वो हम डिस्कस करने वाले हैं। आरटीपी में अगर आप आते हो तो ये कहा गया है कि all question question should be answered on the basis of position of GST amendment law on 31 October 2023। तो क्या सर हमने सारी अमेंडमेंट्स कवर कर लिए? बिल्कुल, मैंने अमेंडमेंट्स का वीडियो बहुत पहले ही डाल दिया था। अगर आपने अमेंडमेंट्स का वीडियो नहीं देखा है अभी तक तो क्या कर रहे हो यार, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी हुई है, अमेंडमेंट जरूर कर लेना क्योंकि अमेंडमेंट्स बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, उसके ऊपर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसलिए मैं आप सभी को ये स्ट्रांगली एडवाइस करूंगा कि अमेंडमेंट्स देख लेना, तो ही आरटीपी देखने का आपको कुछ फ़ायदा है। हाँ, आरटीपी में यहाँ पे मैं आपको कह दूं कि प्लेस ऑफ सप्लाई पे इन्होंने अच्छा क्वेश्चंस पूछे, इसलिए इस बार आपका out of 50 marks place of supply chapter अच्छे से करके जाना। मैं आपको लिख के देता हूँ सेवन टू एट मार्क्स का एमसीक्यू पकड़कर प्लेस ऑफ सप्लाई के क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। एमसीक्यू का जैसे जो उन्होंने मेरा क्लास किया होगा तो मैंने पीडीएफ आपके साथ शेयर की होगी, वो आपको सेल्फ करना है। एमसीक्यू बेटा आप सेल्फ करो, मैं इतना सब करवा रहा हूँ, रिवीजन करवा रहा हूँ, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस करवा रहा हूँ, क्वेश्चन कर रहा हूँ, अंडरस्टैंडिंग आपकी क्लियर हो गई होगी, आप सेल्फ डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो और कुछ case study based MCQ self study try कर लेना। आरटीपी का एमसीक्यू मैं आपके आपका अभी ले लूँगा। चलिए, रेट जो है यहाँ पे जो भी प्रॉब्लम में रेट्स लिए, इंस्टीट्यूट कहती है कि भाई ये रेट हाइपोथेटिकल रेट है, एक्चुअल रेट मत मानना, मतलब इन सिंपल वर्ड जो रेट आपको दिए गए प्रॉब्लम है वही रेट से आपको कैलकुलेशन करना है। अब पहला क्वेश्चन इन्होंने एमसीक्यू क्वेश्चन लिया है, तो मैं पहला क्वेश्चन जो है यहाँ पे चलिए ये पहला क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं, <clears throat> पहले रीड कर लेते हैं और फिर उसके एमसीक्यू देखेंगे। बड़ा इजी क्वेश्चन है। ABC Limited has its manufacturing unit in the state of Rajasthan. एक मिनट, ओके, ये case study based MC question है। एबीसी लिमिटेड अंडरलाइन करो, manufacturing unit state of Rajasthan में। Further it has ancillary unit in the state of Madhya Pradesh, Gujarat and is registered in each of the state. उसके दो और यूनिट्स है मध्य प्रदेश और गुजरात, और वो भी रजिस्टर्ड है, यानी तीनों स्टेट में उसका रजिस्टर्ड प्लेस ऑफ बिजनेस है। Moreover ABC Limited own and operate hotel in Udaipur, और ये तीन स्टेट में तो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, प्लस उनका उदयपुर में उदयपुर में होटल भी है। In addition to aforesaid, ABC Limited own a commercial space which is rented out to a registered person at monthly rent, okay, 50,000. वो कमर्शियल स्पेस भी रेंट पे दे रहे हैं और वो 50,000 उसका रेंट है। Okay, the maintenance of the premises is responsibility of ABC Limited. In pursuance of same, maintenance की जिम्मेदारी एबीसी लिमिटेड ले रही है। In pursuance of the same, during a month of April, ABC Limited incurred certain expenses, कुछ खर्चे किए on purchase of maintenance related material. The said expenses are recoverable from the tenant along with the invoice issued for rent. हाँ, जो भी expenses हुए वो tenant से recoverable है along with the invoice issued for rent. The rate of tax applicable to the material use maintenance 5%. ठीक है. During the year, ABC Limited agreed to provide hotel to Mr. X for the business conference to be held in Udaipur. उनका जो होटल है वो मिस्टर एक्स को दे रहे हैं जो कॉन्फ्रेंस है उदयपुर में। Mister X is जस्ट मिनट बेटा, जस्ट मिनट। हाँ, तो ड्यूरिंग द ईयर, जहाँ तक देखा जाए, एक्स को कॉन्फ्रेंस के लिए उदयपुर में उन्होंने होटल दिया। Mister X is unregistered person, X ये अनरजिस्टर्ड पर्सन है, रिसाइडिंग इन महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में वो अनरजिस्टर्ड पर्सन है। होटल कॉन्फ्रेंस जो उदयपुर में था उसके लिए दिया गया। ABC limited made a supply of machinery, supply किया मशीनरी का in the month of June, details of which are as follows. Basic price of the machinery before TCS under Income Tax Act 1961, basic price है टीसीएस कट करने के पहले 1961 45,000, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे tax collected at source under Income Tax Act 2500, it received a subsidy of 3500 from Green Foundation Private Limited for usage of green energy and the subsidy was linked to the unit energy saved and not aforesaid machinery. Okay, subsidy price से लिंक नहीं थी, ओके, कितना एनर्जी कंज्यूम होगा उसके बेस पर थी। Now, in addition to aforesaid transaction, ABC Limited spent an amount of rupees 5 lakhs on the procurement of certain goods. 5 lakh रुपए कुछ गुड्स प्रोक्योर किए उसके लिए स्पेंड किए गए, which were distributed as a part of corporate social responsibility, जिसको जो गुड्स खरीदे उसका सीएसआर के लिए उन्होंने खर्चा किया। Expenditure required under the provision of Companies Act 2013. During the scrutiny proceeding in the state of Gujarat, jurisdictional GST officer asked ABC Limited to submit the copy of audited financial statement for Gujarat. Was the, uh, and was the view that ABC Limited required to get his account audited by chartered accountant separately under GST law for filing annual return and reconciliation statement. मतलब गुजरात जो है, गुजरात में स्क्रूटिनी में लगा और उनके बुक्स ऑफ अकाउंट ऑडिट करवाए गए। All of our amount are exclusive of GST. Wherever applicable, the rate of GST on all inwards and outward supply is 18% unless otherwise mentioned. Assume that there is no other outward and inward transaction apart from the aforesaid transaction. Based on the facts of the case scenario given above, choose the most appropriate answer to a question number 1 to 5. आपको एमसीक्यू सॉल्व करना है। चलिए अब आपके सामने व्हाइट स्क्रीन आएगी। मैं ये व्हाइट स्क्रीन जो है इसलिए दे रहा हूँ कि आप फिर से ये केस स्टडी एक बार पढ़े, पॉज करके, और फिर मेरे साथ सॉल्व करें। तो चलो सबसे पहले तो पॉज करके आप एक बार पढ़ो। तो चलिए आपने पढ़ लिया होगा। अब आते हैं पहले ट्रांजेक्शन पे। पहला ट्रांजेक्शन क्या पूछते हैं? For the transaction related to renting of commercial space, what should be the rate of tax charged by ABC Limited? Rate of GST on rent and maintenance material, rent and maintenance material related to recovery shall be 18%. ये एक ऑप्शन दिया। दूसरा, rate of GST on rent shall be 18% and material 5%. Next, no GST shall be charged on recovery related to material used in the maintenance. Rate of GST on rent shall be 18%. And next, the rate of GST on rent and maintenance material related recovery 5%.
अब देखो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, ये पैरा फिर से पढ़ते हैं। In addition to aforesaid, ABC Limited own a commercial space which is rented out to a registered person at monthly rent of 50,000. The maintenance of the premises is the responsibility of ABC Limited. In हाँ, maintenance of the premises is the responsibility of ABC Limited. In pursuance of same, during the month of April, ABC Limited incurred certain expenses on the purchase of maintenance related material. ठीक है, मेंटेनेंस करवाना जो है एबीसी का, पर मटेरियल उसके लिए खरीदा गया। The said expenses are recoverable from the tenant along with the invoice issued for the rent. वो एक्सपेंसेस इनवॉइस के साथ ही कस्टमर से ले लिए। Okay, the rate of tax applicable on the material used for maintenance 5%. अब देखो यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जब इनवॉइस टेनेंट पे बनाया गया तो इनवॉइस जो टेनेंट पे बनाया गया उसमें रेंट कवर किया और मटेरियल का खर्चा लिया। मेंटेनेंस ये करवाएगा, ओके, पर मटेरियल का खर्चा ले लिया और मटेरियल के चार्जेस टेनेंट से ले लिए, उसका रेट 5% है। अब रेंट के साथ मटेरियल प्रोवाइड करना ये कोई नेचुरली बंडल तो है नहीं, ओके, ये जो है कंपोजिट सप्लाई तो है नहीं, नेचुरली बंडल भी नहीं है। तो जहां तक देखा जाए तो ये जो है रेंट के साथ ओनली मटेरियल का पैसा लिया और मटेरियल का 5% का पैसा लिया, तो ये जो है ये मिक्स सप्लाई में क्लासीफाई होता है, दोनों कंबाइन करके दिया गया और ये मिक्स सप्लाई में क्लासीफाई होता है। और अगर ये मिक्स सप्लाई में क्लासीफाई होता है तो हाईएस्ट रेट क्या है 18%, तो पूरा सप्लाई 18% में क्लासीफाई होगा। इसलिए इसका आंसर जो आएगा वो आंसर ए आएगा बेटा। ए क्यों आएगा उसका आंसर बता देता हूँ कि gst दोनों पे भी आएगा, रेंट एंड मेंटेनेंस मटेरियल, क्योंकि वो चार्ज किया है तो उसके ऊपर भी gst आएगा, लेकिन उसमें जो हाईएस्ट रेट होगा वो 18% होगा। तो आपको इसका हिंट देना होगा, तो ये मिक्स सप्लाई है और अगर ये मिक्स सप्लाई है तो हाईएस्ट रेट लिया जाएगा, तो इसमें जो हाईएस्ट रेट होगा वो हाईएस्ट रेट पे हाईएस्ट रेट और वो जो रेंट है तो रेंट वाला हाईएस्ट रेट लिया जाएगा। I hope you understood. ठीक है, बाकी बाकी पैरामीटर्स यहाँ एप्लीकेबल नहीं होंगे, तो इसका आंसर ए आएगा। अगर हम देखते हैं इंस्टीट्यूट का तो यहाँ पे यस, इसका पहला आंसर जो है बेटा ए रहेगा। ओके, दोनों पे आएगा, रेंट एंड मेंटेनेंस मटेरियल पे आएगा और आंसर ए रहेगा। चलिए अब हम आते हैं सेकंड पे। सेकंड क्या कहता है, compute the value of supply under section 15 of CGST Act made by ABC Limited in the month of क्या, जून। ओके, जून में जो सप्लाई किया, तो अब सप्लाई तो सिर्फ इन्होंने मशीनरी का किया in the month of June, तो आ, इन्होंने सप्लाई जो किया, हम्म, जो सप्लाई किया वो मशीनरी का सप्लाई किया है और मशीनरी की बेसिक प्राइस इन्होंने चार्ज किया 45,000। ओके, 45,000 चार्ज किया है, उसमें टीसीएस कटा 2,500। एक सीबीआईसी का सर्कुलर था, टीसीएस अगर कट होता है तो वो इंटेरिम लेवी है और वो वैल्यू में इंक्लूड नहीं होगी। दूसरा जो सब्सिडी मिली, अगर सब्सिडी गवर्नमेंट से मिलती है तो हम ऐड नहीं करते हैं, और अदर देन गवर्नमेंट से मिलती है अगर वो लिंक टू द प्राइस होगा तो ही ऐड करेंगे। ये लिंक टू द प्राइस नहीं है, लिंक टू द यूनिट्स है जिसका प्राइस से कोई कंसर्न नहीं, इसलिए वो हम ऐड नहीं करेंगे। ये वाला ट्रांजेक्शन अगर हम देखें तो ये वाला ट्रांजेक्शन उन्होंने जो दिया है, ओके, ये तो परचेस वाला है इसलिए सप्लाई नहीं है, ओके, सीएसआर के लिए परचेस किया। तो ऐसे केस में जहां तक देखा जाए value of supply under section 15 अगर हम ले तो हम, अ, 45,000 का मशीनरी हमने सेल किया और 45,000 का जो मशीनरी हमने सेल किया उसमें हम ओके टीसीएस जो कट हुआ वो ऐड नहीं करेंगे क्योंकि वो इंटरिम लेवी है। मैं मानता हूं कि सेक्शन 15(2A में सारे टैक्सेस ऐड होते हैं पर टीसीएस ऐड नहीं होगा क्योंकि इट्स अ इंटरिम लेवी, ये सीबीआईसी का क्लैरिफिकेशन है। ओके, और दूसरा सब्सिडी भी ऐड नहीं होगा। तो what should be your answer? इसका आंसर इन्होंने 2 में जो है, ओके, अगर हम 2 का देखें तो 2 का आंसर इन्होंने जो दिया है वो 45,000 इन्होंने दिया है। यस, आंसर सही है, बिल्कुल सही आंसर है। ओके, इसका आंसर 45,000 ही आएगा क्योंकि बाकी कोई भी एडिशन उसमें नहीं होगी, तो आंसर शुड बी 45,000। चलिए थर्ड हम यहाँ देखते हैं, with respect to hotel accommodation service provided by mister X, GST payable by ABC limited is. अब देखो ये होटल अकोमोडेशन सर्विस अगर आप देख लेते हो तो हमने इसके रिलेटेड क्या पढ़ा था, उन्होंने जो होटल है एक, अ, उनका सर्विस है, during the ABC Limited agree to provide hotel to Mister X for a business conference to be held in Udaipur. Okay, Udaipur में उनने होटल अकोमोडेशन सर्विस दिया और जो होटल अकोमोडेशन सर्विस दिया यहाँ पे, अ, Mister X is unregistered person residing in Maharashtra. तो इससे रिलेटेड उन्होंने क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो इससे रिलेटेड उन्होंने क्वेश्चन पूछा है होटल अकोमोडेशन सर्विसेज से रिलेटेड जो उदयपुर में दिया है। अब ये होटल अकोमोडेशन सर्विस जो दिया गया इसकी वैल्यू वगैरह नहीं दी गई, सिर्फ कुछ क्वेश्चन पूछा हुआ है। ओके, इसके ऊपर कौन सा gst आएगा, इसका प्लेस ऑफ सप्लाई फिक्स करना पड़ेगा। प्लेस ऑफ सप्लाई होटल का सेक्शन 12(3 से होता है। प्लेस ऑफ सप्लाई चैप्टर जाके देखो, सेक्शन 12(3 से प्लेस ऑफ सप्लाई फिक्स होता है क्योंकि इमूवेबल प्रॉपर्टी है। और इमूवेबल प्रॉपर्टी का प्लेस ऑफ सप्लाई कहाँ फिक्स होगा, अगर आप आंसर देखोगे तो जहां इमूवेबल प्रॉपर्टी है, तो जहां इमूवेबल प्रॉपर्टी है वहां प्लेस ऑफ सप्लाई फिक्स होगा। तो इमूवेबल प्रॉपर्टी कहां पे, तो इमूवेबल प्रॉपर्टी उदयपुर में है। अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी उदयपुर में है तो प्लेस ऑफ सप्लाई भी कहां फिक्स होगा, उदयपुर में फिक्स होगा। तो सप्लायर एबीसी जो है राजस्थान में रजिस्टर्ड है, मतलब लोकेशन ऑफ सप्लायर राजस्थान है, वहां पे ही उसका होटल है उदयपुर में। तो वो जो बिल देगा, इवन दो कस्टमर महाराष्ट्र का है, इवन दो कस्टमर अनरजिस्टर्ड है, उससे कोई लेना देना नहीं। ओके, ऐसे केस में प्लेस ऑफ सप्लाई जहां इमूवेबल प्रॉपर्टी होगी तो वो उदयपुर ही फिक्स होगा। तो लोकेशन ऑफ सप्लायर ओके, उदयपुर, क्योंकि उदयपुर में उसका रजिस्ट्रेशन है, और okay place of supply Udaipur, क्योंकि, अ, इमूवेबल प्रॉपर्टी जहां लोकेटेड है। तो अगर ये दोनों फैक्टर को देखा जाए तो बिल आएगा सीजीएसटी और एसजीएसटी का। तो ऑप्शन हमें क्या दिए हुए देखते हैं। हमें ऑप्शन दिए nil, GST on accommodation service is payable by recipient mister X under reverse charge, no बेटा। ओके, होटल अकोमोडेशन को रिवर्स चार्ज नहीं है। किसको रिवर्स चार्ज है? रेसिडेंशियल ड्वेलिंग को है। अगर आपने, और वो भी रजिस्टर्ड को दिया गया, residential dwelling and hotel residential dwelling में नहीं आता है। ओके, इसलिए ये आंसर उसका नहीं होगा। उसके बाद में nil, okay GST on accommodation service provided by unregistered exempt नहीं। Okay, residential dwelling to unregistered person को दिया तो एग्जाम्प्ट है। ये अकोमोडेशन सर्विस, अ, जो होटल में दिया गया तो ये एग्जाम्प्ट नहीं रहेगी। उसके बाद में नेचर ऑफ सी, अ, सीजीएसटी और एसजीएसटी और नेचर ऑफ आईजीएसटी, तो आईजीएसटी भी नहीं लगेगा क्योंकि इसका प्लेस ऑफ सप्लाई वहां फिक्स होगा जहां इमूवेबल प्रॉपर्टी है। तो इसकी इमूवेबल प्रॉपर्टी तो पीओएस सेक्शन लिखना हो तो लिख दो, ट्वेल्व थ्री से फिक्स होगा। Okay, location of immovable property, immovable property तो okay location of supplier Udaipur, okay Udaipur है, लोकेशन ऑफ सप्लायर उदयपुर है, और प्लेस ऑफ सप्लाई भी उदयपुर होगा, और प्लेस ऑफ सप्लाई भी उदयपुर होगा, तो इस पर जो नेचर ऑफ सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा। तो प्लेस ऑफ सप्लाई भी उदयपुर, लोकेशन ऑफ सप्लाई भी उदयपुर, ओके तो इसका प्लेस ऑफ सप्लाई जो है यहाँ पे ओके, अ, उदयपुर ही फिक्स होगा, इसलिए आपको जो है इंट्रास्टेट माना जाएगा और इंट्रास्टेट में सीजीएसटी और एसजीएसटी का बिल मिलेगा। आई होप यू अंडरस्टूड। ठीक है, चलिए फोर्थ नंबर का देखते हैं। Which of the following option is correct with regard to availability of ITC of ABC Limited in respect of the GST paid on procurement of goods meant for corporate social responsibility? अगर आप यहाँ पे देखते हो तो कंपनी ने कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए खर्चा किया और 5 लाख का खर्चा किया, तो 5 लाख का जो खर्चा किया कंपनी ने अंडर सीएसआर, क्या उसके आईटीसी मिलेंगे क्या? आपने अगर अमेंडमेंट देखी होगी तो सेक्शन सेवनटीन फाइव एफ ए में एक रिस्ट्रिक्शन आया हुआ है, और वो रिस्ट्रिक्शन ये आया है कि अगर आपने कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए खरीदा होगा तो उसके आईटीसी नहीं मिलेंगे, ब्लॉक क्रेडिट है। ओके, तो ये सिचुएशन में amount of ITC related to such procurement of goods is not available to ABC limited, ये आंसर सही लग रहा है। Amount of ITC related to such procurement goods is available नहीं, नहीं मिलेगा। उसके बाद में procurement of ITC only to the extent of 50% नहीं मिलेगा। Amount of ITC shall be available to registered person to whom the goods are distributed, नहीं। ओके, इन शॉर्ट जिसने आ खरीदा है उसको आईटीसी नहीं मिलेगा। और ये सेवनटीन फाइव, सॉरी, सेवनटीन फाइव में, ओके, इसमें ये ब्लॉक क्रेडिट में आया और ये अमेंडमेंट में अभी ऐड किया है कि सीएसआर एक्टिविटी के लिए आपने कोई भी गुड्स खरीदा होगा तो आपको आईटीसी नहीं मिलेगा। नाउ फिफ्थ नंबर देखो, which of the following option is correct with regard to advice given by gst officer in respect of auditing of accounts. ठीक है, तो अब ये ऑडिटिंग वाला पैरा देख लो, क्या कहते हो। During scrutiny proceeding in the state of Gujarat, jurisdictional gst officer asked ABC Limited to submit a copy of audited financial statement for Gujarat and was in view of ABC Limited required to get his account audited by chartered accountant separately under gst law for filing annual return and reconciliation statement. अगर आप सेक्शन 44 रिटर्न का अगर पढ़ते हो तो सेक्शन 44 रिटर्न में ये क्लियरली दिया है कि यहाँ पे आप सिर्फ रिकंस, अब आपको चार्टर्ड अकाउंटेंट से ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं, आपको सिर्फ रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट देना पड़ता है। ओके, एनुअल स्टेटमेंट के साथ आपको री-, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑडिटेड, तो उसके साथ आपको जो है रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट ही देना पड़ता है और यहाँ पे ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं है। तो ऐसे केस में इसका आंसर अगर देखो तो there is no requirement of separate audit of financial statement from the prospective of gst provision. आपको पहला ये दिया है, only reconciliation statement shall be audited by chartered accountant. The annual return as well as reconciliation statement shall be audited by chartered accountant और separate audited financial statement of each state level is required to ABC Limited. तो बेटा जहां तक देखा जाए रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट भी CA से ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं है, आप जो खुद रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट दोगे, सेल्फ सर्टिफाइड रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट दोगे, वही ओके आपको देना पड़ेगा। उसके बाद में ये भी आंसर सही नहीं है। ओके, तो नाउ इसका आंसर जो आएगा वो ए आएगा कि there is no requirement of separate audit of financial statement from the okay perspective of gst provision, और इसका आंसर आपका फिफ्थ नंबर का आएगा। तो बेटा इस तरह से इन्होंने जो है एम सी, ये इतने एमसीक्यू पहले केस स्टडी के बेस पर पूछे गए जो मैंने आपको एक्सप्लेन किए हैं। चलो यहाँ हमारा एमसीक्यू खत्म होता है। चलो डन। चलिए दोस्तों नाउ अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6। एक्चुअली, uh, इंस्टीट्यूट ने क्वेश्चन नंबर 6 में गड़बड़ कर दी थी और <clears throat> यहाँ पे अभी जो आरटीपी है उन्होंने फिर से रिवाइज करके दिया है। तो ये जो है रिवाइज क्वेश्चन आपने देख लेना, तो नया आरटीपी आपने डाउनलोड कर लेना। तो चलो फटाफट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 6 से क्या कहते हैं। Messrs Cute and Company, a partnership firm registered supplier under gst in Bengaluru, Karnataka state, has provided the following information for the month of October 2023. देखो इस टाइप के क्वेश्चन आपको जो आएंगे वो 8 मार्क्स के लिए आएंगे, तो वो 8 मार्क्स के हिसाब से आपने देख लेना है, ठीक है। तो क्वेश्चन बड़ा इजी है, लेकिन हाँ ओके सॉल्व करके देखोगे तो आपको डेफिनेटली इसका ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो पहला जो है वो है intrastate taxable supply of direct selling agent, intrastate taxable supply of direct selling agent DSA service to public sector bank. Now हमारी MSQ and company partnership firm है और ये पार्टनरशिप फर्म होने की वजह से आपको याद होगा तो, अ, डायरेक्ट सेलिंग एजेंट अगर आरसीएम चैप्टर आपको याद है, चलो डिस्कस कर लेते हैं। आरसीएम चैप्टर अगर आपको याद होगा तो आरसीएम चैप्टर में यहाँ पे ये कहा है कि अगर बैंक का डायरेक्ट सेलिंग एजेंट होगा उसमें इंडिविजुअल वर्ड यूज किया है, इंडिविजुअल डायरेक्ट इंडिविजुअल डीएसए, आप, अ, आरसीएम चैप्टर ओपन करके देख लेना। तो जहाँ तक बोला है उन्होंने individual, sorry, individual DSA other than body corporate या फर्म, मतलब डीएसए इंडिविजुअल होगा और वो यहाँ पे सर्विस दे रहा होगा किसको, बैंकिंग को, तो आरसीएम लगेगा, तो यहाँ पे आरसीएम लगेगा। पर हमारे केस में इंडिविजुअल डीएसए नहीं है, हमारे केस में पार्टनरशिप फर्म है। तो ऐसे सिचुएशन में इंट्रास्टेट सप्लाई होता है तो वो केस में टैक्स लगेगा, और उन्होंने खुद इंट्रास्टेट का है, इसलिए टू लैक्स फिफ्टी थाउजेंड पे ओके क्या लगेगा, सी जी एस टी और एस जी एस टी। ये रिवर्स चार्ज में नहीं जाएगा, क्योंकि रिवर्स चार्ज में अगर इंडिविजुअल डीएसए सर्विस देता है बैंकिंग कंपनी को तो रिवर्स चार्ज है, तो ये फॉरवर्ड चार्ज में जाएगा, और फॉरवर्ड चार्ज में यहाँ पे gst पेमेंट के इसमें कंपनी को ही gst पे करना पड़ेगा। इसलिए अगर आप देखोगे तो यहाँ पे इन्होंने तीन कॉलम बनाए हैं, सी जी एस टी, एस जी एस टी और आई जी एस टी। तो ये सिचुएशन में यहाँ पे अगर मैं टैक्स कैलकुलेशन करूँ इनका, सॉरी बेटा, आउटपुट टैक्स लायबिलिटी अगर मैं निकालूँ तो output tax liability okay value आपकी अमाउंट जब आप लिखोगे तो अमाउंट में इंट्रास्टेट टैक्सेबल सप्लाई डीएसए सर्विस, तो इन्होंने स्ट्रक्चर देखो कैसा प्रेजेंटेशन किया है। ये स्ट्रक्चर प्रेजेंटेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पहला टेबल बनाया आउटपुट टैक्स जिसका डिटेल अलग से, आईटीसी और नेट gst पेएबल और के और आरसीएम पेएबल, मतलब आरसीएम अलग से पे करना पड़ता है। और मैंने ये भी पढ़ाया था आपको आरसीएम का अलग से पे करना पड़ता है, उसका क्रेडिट भी आपको मिलता है। तो ऐसे सिचुएशन में एक मेन कंपटीशन बना लिया और इसकी रेफरेंस नोट बना ली। मैंने आपको क्वेश्चन में बहुत अच्छे से पढ़ाया कि टेबल कैसे बनाना चाहिए, और आपने वो क्वेश्चन नहीं किया होगा तो डेफिनेटली आपको याद होगा। तो ओके, यहाँ पे इन्होंने जो टेबल में एक्सप्लेन किया कैलकुलेशन ऑफ आउटपुट टैक्स, फिर सारे आउटवर्ड सप्लाई ले लिए। तो जो फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल है, ओके, तो फॉरवर्ड चार्ज में ये जो है टैक्सेबल होगा टू लाख फिफ्टी थाउजेंड और सी जी एस टी और एस जी एस टी आएगा। क्यों? क्योंकि D S A service intrastate supply किया है और यहाँ रिवर्स चार्ज अप्लाई नहीं होगा। इसमें थोड़ा आप नोट देते हुए ख्याल रखना, जैसे आप अमाउंट और ये कॉलम बना रहे हो तो नोट जो है, नोट के लिए रिमार्क के लिए आपको इधर स्पेस नहीं मिलेगा, तो आप टेबल के नीचे रिमार्क ले सकते हो या फिर यहीं डिस्क्रिप्शन में, ये भी एक तरीका अच्छा है कि डिस्क्रिप्शन में आप रिमार्क ले सकते हो। चलिए, तो ये तो हमने देखा रिगार्डिंग टू कि, आ, ये डीएसए सर्विस। दूसरा, okay, service provided to government authority by way of sanitary conservancy. हाँ, ये इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है और ये पढ़ के जाना। By way of sanitary conservancy यानी क्या? तो ये जो है, जो भी सैनिटरी कंजर्वेंसी सर्विसेज है, अगर government provided to government authority दिया तो ये अभी एग्जाम्प्ट है। ये फाइनेंस एक्ट 2023 से ऐड किया गया है, एग्जम्पशन है और ये अमेंडमेंट है, इसलिए पढ़ के जाना। और ये एग्जाम्प्ट होने की वजह से इसके ऊपर gst नहीं आएगा। तो यहाँ पे एक सर्विसेज एग्जाम और gst इसके ऊपर कोई भी नहीं लगेगा। उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम क्वेश्चन पे आते हैं, डायरेक्ट वापस क्वेश्चन पे आ जाओ। चलो, पहला हो गया, दूसरा हो गया मेरे साथ, तीसरा rent paid to residential dwelling taken for running an office for providing DSA service Owner of the residential property was not registered under GST. This is an intra-state supply availed. Rent paid to residential dwelling taken for running on office for providing DSS service. और जो सप्लायर है वो रजिस्टर्ड नहीं है और हम जो है हम रजिस्टर्ड है। अब थोड़ा यहाँ पे केयरफुली ये एडजस्टमेंट मेरे से पढ़ लो। ये एडजस्टमेंट क्या कहती है, देखो यहाँ पे ये कहती है कि रेंटिंग ऑफ रेसिडेंशियल ड्वेलिंग। अगर आप एग्जम्पशन चैप्टर पढ़ते हो तो एग्जम्पशन चैप्टर में मैंने क्या दिया हुआ है, मैंने दिया हुआ है renting, renting of residential dwelling, okay, for use of residence, use of residence, residence के यूज के लिए होगा, ओके, और टू अनरजिस्टर्ड होगा तो एग्जाम्प्ट है, तो एग्जाम्प्ट है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर अब इन्होंने क्या कहा है, पहली बात तो एक सवाल आता है कि रेंट ये हमने सर्विस दिया कि सर्विस लिया, ये सर्विस लिया बेटा हमने, ये हमारा इनवर्ड है, इनवर्ड, ये हमारा इनवर्ड है, हमने सर्विस लिया। अरे सर सर्विस लिया ऐसे कैसे? ओके, ये बहुत ध्यान रखना जब भी आप प्रॉब्लम सॉल्व करते हो। रेंट पेड, पे किया मतलब ही हमने सर्विस लिया जिसका पेमेंट दिया। तो ये बहुत सी बार आपको इसमें कंफ्यूज करते हैं आउटवर्ड और इनवर्ड में। तो आप क्या समझ लोगे रेंट है, रेसिडेंशियल ड्वेलिंग है। अब किसी ने थोड़ी भी गलती कर दी कि रेंट है, रेसिडेंशियल ड्वेलिंग है, अनरजिस्टर्ड को दिया है, ओके एग्जाम, नहीं नहीं नहीं, ये दिया नहीं, ये सर्विस लिया, ये इनवर्ड सप्लाई है, इनवर्ड सप्लाई है। तो इन शॉर्ट ओके, कोई स-, यहाँ पे मिस्टर एक्स जो है, सॉरी कोई ओनर है और ओनर ने हमारे कंपनी, हमारी कंपनी का नाम क्या है भाई, okay, cute and company partnership firm है, तो हमारी पार्टनरशिप फर्म ने सर्विस लिया जिसका रेंट पे किया। तो अब थोड़ा केयरफुली ध्यान रखना, बहुत ही बढ़िया एडजस्टमेंट, बहुत ही उम्दा एडजस्टमेंट है। तो अगर ओनर से हमने रेंट पे लिया होगा, लॉ क्या कहता है, लॉ ये कहता है कि रेसिडेंशियल ड्वेलिंग फॉर रेसिडेंस होता तो एग्जाम्प्ट होता, ओके, और वो भी अनरजिस्टर्ड, तो हम तो रजिस्टर्ड है, रजिस्टर्ड है मतलब क्या कि इसको एग्जम्पशन नहीं मिलने वाला है, ओके, इसको एग्जम्पशन नहीं मिलने वाला है। और दूसरा हमने ऑफिस पर्पस के लिए यूज किया हुआ है, ओके, ऑफिस चलाया हुआ है, तो इसका मतलब इसके ऊपर टैक्स आएगा, ओके, तो हमने जो पेमेंट किया है उसके ऊपर gst आएगा। अब सवाल है कि इसका gst कौन पे करेगा भाई साहब, ओके, तो इसका gst जो पे करेगा, ओके, लॉ ये कहता है अगर आपको आरसीएम याद होगा तो किसी ने अगर रजिस्टर्ड पर्सन को सर्विस दिया, रेंटिंग ऑफ रेसिडेंशियल ड्वेलिंग दिया, तो यहाँ आरसीएम लगेगा, यानी क्यूट एंड कंपनी को इसको आरसीएम में टैक्स पे करना पड़ेगा। अब क्यूट एंड कंपनी को आरसीएम में टैक्स पे करना पड़ेगा, तो एक बात ध्यान रखना, ओके, मैं टेबल बना रहा हूँ आउटवर्ड फॉरवर्ड चार्ज का, मतलब फॉरवर्ड चार्ज में मुझे कितना देना है तो इस टेबल में नहीं आएगा। हाँ, उसका हम आरसीएम में पेमेंट करेंगे तो उसको अलग से लिखेंगे कि उसका टैक्स आरसीएम में आएगा, तो आरसीएम में उसको पे भी करेंगे और उसका क्रेडिट भी लेंगे। सुनना, आरसीएम उसको पे भी करेंगे उसका क्रेडिट भी लेंगे। ओके, तो चलिए ये वाला बहुत अच्छा एडजस्टमेंट, बड़ी बड़ी अच्छी एडजस्टमेंट। उसके बाद में purchase a car for official use of managing partner of the firm for business use. Car purchase की, ओके, इंटरस्टेट परचेस है, कार परचेस किया है, अगेन ये इनवर्ड है। ओके, तो ये इनवर्ड है तो अभी तो ये आईटीसी के टेबल में देखेंगे इसका क्या करना है। ओके, लेकिन जहाँ तक देखा जाए तो फॉरवर्ड चार्ज में टैक्स देने के आउटवर्ड पे हमारे को अभी तो इस पर जिम्मेदारी नहीं रहेगी, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें, availed information technology services for their business from a partner's friend Mister Alan Wagh for Melbourne Australia. Mister Wagh refuse to take a consideration open market value of the said services one lakh twenty five thousand. अब ये एडजस्टमेंट बड़ी अच्छी एडजस्टमेंट है। ओके, इसमें कॉन्सेप्ट क्लैरिटी इतनी अच्छी चाहिए कि तगड़ा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। पहली बात तो हमने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सर्विस ली, कहाँ से ली? ऑस्ट्रेलिया से ली। तो ये बात करता है इंपोर्ट ऑफ सर्विस की, ये बात करता है इंपोर्ट ऑफ सर्विस की। पॉइंट नंबर टू, अगर मैं सर्विस इंपोर्ट कर रहा हूँ, सुनिए, अगर मैं सर्विस इंपोर्ट कर रहा हूँ तो वो केस में सेक्शन सेवन वन बी लगता है। सेक्शन सेवन वन बी कहता है कि अगर ये फॉर कंसिडरेशन होती तो ये सप्लाई माना जाता और रिवर चार्ज में gst आता। रिवर चार्ज में, क्योंकि हमने सर्विस खरीदी, इंपोर्ट की, तो रिवर चार्ज में gst आता। लेकिन इसमें कंसिडरेशन नहीं है, कंसिडरेशन नहीं है तो फिर आपका schedule one, okay, schedule one para four लग जाता है। शेड्यूल वन पैरा फोर क्या कहता है? शेड्यूल वन पैरा फोर ये कहता है कि import of service from related, okay, from related person या own establishment without consideration in the course of business, तो वो सप्लाई बोला जाएगा। तो avail information technology service from their business, for their business from the partner's friend, partner से नहीं लिया, पार्टनर का फ्रेंड रिलेटेड के डेफिनेशन में नहीं आता है। Okay, member of same family में अगर देखा जाए तो स्पाउस या फिर पेरेंट्स, ब्रदर और पेरेंट्स ब्रदर डिपेंडेंट हो गए तो आता है, तो वो रिलेटेड नहीं है। तो रिलेट विदाउट कंसिडरेशन में, यानी मैंने आपको कहा था फ्री इंपोर्ट सर्विस पे gst नहीं आता है अनलेस वो रिलेटेड से हो या फिर वो ओन एस्टेब्लिशमेंट हो फॉर बिजनेस पर्पसेस। तो हमने बिजनेस पर्पस के लिए लिया पर रिलेटेड से नहीं लिया, तो इसके ऊपर gst नहीं आएगा, इवन दो उसकी मार्केट वैल्यू दी है, पर gst रिवर्स चार्ज में भी नहीं आएगा। इसलिए अगर आप आंसर में जाके देखते हो, आरटीपी में आंसर दिया हुआ है, तो जहां तक देखा जाए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ओके, तो ये नॉन रिलेटेड पर्सन से लिया और फ्री लिया, इसलिए इसके ऊपर कोई भी gst नहीं लगाया गया है। उसके बाद में वो क्या कहते हैं, उसके बाद में अगर आप वापस क्वेश्चन में आते हो तो उसके बाद में वो कहते हैं, नेक्स्ट देखो, providing training and performance appraisal services in Bengaluru to following person. Training and performance appraisal services provided, मतलब ये आउटवर्ड है, आउटवर्ड है तो फिर हमारे टैक्स में आ जाएगा, टैक्स ऑन आउटवर्ड सप्लाई तो हमारे टैक्स में आ जाएगा। अब देखो following person, ABC private limited, a registered supplier in the state of Kerala. अब सवाल ये है कि इसके ऊपर कौन सा gst लगेगा, सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी। तो इसका हमें ओके इंट्रा लगेगा या इंटर लगेगा, तो डिसाइड करना पड़ेगा प्लेस ऑफ सप्लाई। अगर आपने प्लेस ऑफ सप्लाई ये चैप्टर पढ़ा होगा तो इसमें ये सर्विस है, सर्विस है तो सेक्शन ट्वेल्व लगेगा, और ट्वेल्व में अगर जाओगे तो ट्रेनिंग एंड अप्रेजल सर्विसेज है। जाओ देखो ट्रेनिंग एंड अप्रेजल सर्विसेज, अगर आपको मेरी टे-, मेमोरी टेक्निक याद होगी तो वो जब पाँच साल का बच्चा था वो स्कूल गया, <clears throat> ट्रेनिंग एंड अप्रेजल सर्विसेज।
<coughs> ट्रेनिंग एंड अप्रेजल सर्विस ये बी टू बी और बी टू सी में डिवाइड होती है। सुनिए, ट्रेनिंग एंड अप्रेजल सर्विस ये B to B, B to B C में डिवाइड होती है। अगर बी टू बी होगा तो location of such registered person, यानी उसका प्लेस ऑफ सप्लाई केरला माना जाएगा, यानी ये 3 लाख पे आईजीएसटी लगेगा। और second, Babu Cons a proprietary concern of Rajasthan which was not registered under GST, unregistered को दिया तो वो जो है कहाँ का माना जाएगा, तो वो प्लेस ऑफ परफॉर्मेंस जहाँ आपने ट्रेनिंग दिया वो माना जाएगा। तो राजस्थान में तो यहाँ सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा, तो ये 1 लाख पे सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा और 3 लाख पे आईजीएसटी लगेगा। इसलिए अगर आप देखते हो तो training and performance appraisal services answer में जाके देखते हो तो तीन लाख पे, 3 लाख पे 54,000 आईजीएसटी लगा और बाकी 1 लाख पे जो है उसके रीजन के साथ लिख के जरूर देखना, रीजन के साथ तो ही मार्क्स आएंगे। तो सीजीएसटी और एसजीएसटी। और ये जहां तक देखा जाए तो प्लेस ऑफ सप्लाई यानी लोकेशन ऑफ सप्लाई आपको पूरा लिखना है। प्लेस ऑफ सप्लाई केरला माना जाएगा, LOS location of supply Rajasthan, place of supply Kerala वो इंटरस्टेट सप्लाई है, और दूसरा प्लेस ऑफ सप्लाई राजस्थान माना जाएगा। तो एलओएस और पीओएस दोनों सेम स्टेट में, इसलिए सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा। ओके, तो ये भी एक अच्छा एडजस्टमेंट था। प्लेस ऑफ सप्लाई भी इस बार बहुत सारे क्वेश्चंस लिए आरटीपी में, क्योंकि वो चैप्टर पहली बार ऐड किया गया कोर्स में। उसके बाद में यहाँ पे rate of CGST is 9% each. उसके बाद में वो क्या कहते हैं, all amount given above are exclusive of taxes, all condition necessary for availing ITC, there is no opening balance of ITC, turnover of Mister Cute and company was 2 crore in previous financial year. Okay, previous financial year का टर्नओवर 2 करोड़ से ज्यादा है, मतलब वो रजिस्टर्ड फर्म होगी। ओके, हाँ, अब आप कहोगे कि सर आपने रजिस्टर्ड कैसे अज्यूम किया, बिकॉज ऑफ दिस. ओके, कि उसका यहाँ पे टर्नओवर 2 करोड़ से ज्यादा है, मतलब ही वो रजिस्टर्ड पर्सन होगा। आपको क्या निकालना है, net GST payable in cash. अब इन्होंने क्या किया, प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा है इन्होंने। पहले नेट gst में इन्होंने कैसे निकालते हैं हम net GST payable in cash, cash ledger से कैसे निकालते हैं, तो आउटपुट टैक्स लेस आईटीसी नेट और आरसीएम का अलग से पेमेंट, तो ये बेसिक फॉर्मेट। फिर आउटपुट टैक्स कैसे निकाला तो उसका टेबल अलग से दे दिया, उसका टेबल यहाँ पे अलग से दे दिया। अब बात करते हैं आईटीसी की। ओके, नेक्स्ट टेबल है आपका आईटीसी। आईटीसी आप कैसे निकालोगे, तो आईटीसी बेटा एक तो residential dwelling for providing DSS service, तो आरसीएम में हमने टैक्स दिया तो उसका सीजीएसटी और एसजीएसटी का आईटीसी मिल जाएगा, क्योंकि आरसीएम में पे भी करेंगे तो उसका क्रेडिट भी लेंगे तो उसका क्रेडिट मिल जाएगा यहाँ पे। और दूसरा अगर आप ध्यान दोगे तो हमने ओके परचेस ऑफ कार, पर कार का क्रेडिट नहीं मिलेगा, ब्लॉक क्रेडिट है, ये हमारी इनवर्ट परचेस थी, कार आपने परचेस किया था, क्वेश्चन में जाके देखो, तो इसका क्रेडिट हमें नहीं मिलेगा। और जहां तक देखा जाए, हाँ दो ही हमारी परचेस है, बाकी तो है ही नहीं, तो आपका आईटीसी इतना ही रहेगा 2250 2250। तो आप अगर पहले टेबल पे आते हो तो देखो आउटपुट टैक्स कितना आया आपका, तो आपका आउटपुट टैक्स आया अगर आप देखते हो तो 31,500, 31,500, 54,000। तो ये आपका आउटपुट टैक्स में 31,500, 31,500 और 54,000। हाँ, लेकिन अब जब आप सॉल्व करोगे ना तो पहले आईजीएसटी ले लेना जो हमारा फॉर्मेट है, फिर सीजीएसटी और एसजीएसटी लेना और क्रेडिट भी वैसे यूज करना। तो आईटीसी आपके पास कितना है, तो आपके पास सीजीएसटी और एसजीएसटी का आईटीसी है। अगर आईटीसी ज्यादा होगा तो हम आईजीएसटी में भी यूज कर सकते थे, लेकिन इतना आईटीसी लो। नेट gst पेबल ये तो आपने ले लिया, पर मैंने आपको ये पढ़ाया हुआ है कि आ, वो आईटीसी जो लिया सो और आरसीएम का पेमेंट आपको अलग से करना पड़ता है, तो ये पेमेंट भी करना पड़ता है और इसका क्रेडिट भी मिलता है। सॉल्व करके जरूर देखिएगा, डेफिनेटली आपको हेल्प करेगा। चलिए, तो ये था मिस्टर क्यूट एंड कंपनी का क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन था, एग्जाम में आ सकता है। चलिए अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेवन में, ये भी इजी है। From the following information provided by mister Sasta Bazaar determine time of supply. ये तो बहुत इजी पूछा, time of supply for the purpose of payment of GST. अब देखो यहाँ पे वो क्या कहते हैं, it issued a coupon of, coupon दिया गया on 26 June worth rupees 2000 redeemable against the purchase of specific plastic items. This coupon was redeemed on 21st July. तो देखो अगर कूपन है या वाउचर है, वाउचर ले लो या कूपन ले लो, बात एक ही है। अगर आप टाइम ऑफ सप्लाई की सेक्शन, अ, कूपन अगर देखते हो तो कूपन से रिलेटेड टाइम ऑफ सप्लाई कैसे फिक्स करते हैं। ओके, तो कूपन से रिलेटेड टाइम ऑफ सप्लाई, फिर वो गुड्स हो या सर्विस हो, अगर आइडेंटिफाइबल वाउचर है तो date of issue of voucher यानी इसका टाइम ऑफ सप्लाई ट्वेंटी जून को आएगा, क्योंकि ये आइडेंटिफाइबल है। क्यों आइडेंटिफाइबल है? क्योंकि उन्होंने स्पेसिफिकली कहा कि ये जो है स्पेसिफिक प्लास्टिक आइटम्स का है, आइडेंटिफाइबल है, तो date of issue of voucher लिया जाएगा। If it is issued coupon on 1st August worth rupees 3000 which is redeemable against the purchase of any item and this coupon was redeemable on 18th of August. Any item बोला तो नॉन आइडेंटिफाइबल हुआ, आई रिपीट, एनी आइटम हुआ तो नॉन आइडेंटिफाइबल। तो अगर नॉन आइडेंटिफाइबल हुआ तो वो सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो जिस दिन रिडीम हुआ वो डेट लेना पड़ेगा, तो जिस दिन रिडीम हुआ वो डेट लेना पड़ेगा, मतलब एटीन्थ ऑफ अगस्त आपको ये डेट लेनी पड़ेगी और एटीन्थ ऑफ अगस्त पर आपका यहाँ पे टीओएस आएगा। डन। तो पहला आया, ओके। तीसरा, it received the interest of 10,000 for late payment from a customer on 11/11/2023 for supply goods which was originally made on 24 June. अब देखो interest for delay payment of consideration, सुनना, interest for delay payment of consideration जिसका टीओएस हमने क्या देखा था, तो जिस मंथ में इंटरेस्ट रिसीव हुआ, सुनना मेरी बात, जिस मंथ में इंटरेस्ट रिसीव हुआ ओके, उस मंथ में उसका टीओएस आएगा। तो हमें इंटरेस्ट कब रिसीव हुआ, 11/11/2023 को, तो उस मंथ में उसका टीओएस आएगा। लग रहा है नहीं इजी? जो लेवल का हमने रेगुलर क्लास में डिस्कशन किया उस लेवल के हिसाब से तो बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। ओके, तो ये था रिगार्डिंग टू, uh, जहां तक देखा जाए time of supply. Question number 7 देख लो, आंसर मैच कर लो। 7 का आंसर पहला यस मैच हो गया टाइम ऑफ सप्लाई, दूसरा भी मैच हो गया 18 18, भाई मैच हुआ कि नहीं हुआ? हाँ 18 8 18 8, और तीसरा 11 11, वो डन, तीसरा भी मैच हो गया। <laughs> देखिए सिंपल क्वेश्चन था। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 8 क्या कहता है देखो, With reference to GST law determine place of supply with reason in following independent cases. Place of supply पे फिर से क्वेश्चन है भाई साहब, एमसीक्यू पे भी पूछ लिया, ऊपर केस स्टडी ऊपर जो आ, बड़ा क्वेश्चन है उसमें भी पूछ लिया, और अभी भी पूछ रहे हैं प्लेस ऑफ सप्लाई पे। इसका मतलब प्लेस ऑफ सप्लाई अच्छे से पढ़ के जाना है, ठीक है। Place of supply with reason in following independent circumstances. Miss Kanika of Kolkata, West Bengal, visited to Jodhpur Law University, Rajasthan and paid her college fees by purchasing a demand draft from bank located in university campus. Miss Kanika did not have any account in the bank. हाँ, उसके बाद में उसने अपनी कॉलेज फीस पे की और कॉलेज फीस पे की by purchasing a demand draft from a bank located in a university campus. Miss Kanika did not have any account with the bank. ठीक है। दूसरा, Mizu Machine Limited, registered in the state of Andhra Pradesh, supplied a machinery to KN Wind Farm Limited registered in the state of Karnataka. However, this machinery was assembled and installed at windmill of KN Wind Farm Limited, which was located in the state of Tamil Nadu. अब बेटा थोड़ा just just a minute, just a minute बेटा, जस्ट अ मिनट, हाँ, एक वाइट स्क्रीन आएगी आपके सामने। हाँ, अब देखो ध्यान से यहाँ पे देखना कि पहले कहते कनिका, अब देखो ये क्वेश्चन में ये समझ लो किसने किसको सर्विस दिया। बैंक से सर्विस ली गई बाय मिस कनिका के लिए, मतलब सप्लायर ऑफ सर्विस है बैंक और सर्विस लेने वाला है मिस कनिका, जिसका अकाउंट और एड्रेस बैंक के इसमें नहीं है। अगर आपको याद होगा सेक्शन 12 में हमने देखा था बैंकिंग सर्विस होगी, सेक्शन 12 में आपको याद होगा, तो बैंकिंग सर्विस होगी, तो बैंकिंग सर्विसेज में अगर क्लाइंट का, सुनिएगा, क्लाइंट का एड्रेस बैंक के पास है तो location of such person place of supply होगा, और उसका एड्रेस नहीं है तो फिर लोकेशन ऑफ सप्लाई जहां की बैंक होगी वो लिया जाएगा। तो bank located in university campus, और यूनिवर्सिटी कहाँ पे, राजस्थान में, तो प्लेस ऑफ सप्लाई राजस्थान माना जाएगा। इसलिए अगर हम 8 का आंसर देखते हैं तो सेक्शन 12 12, सेक्शन 12 12 कहता है कि provided that place of supply banking and financial services including stock broking service to any person is the location of recipient of service, the record of supplier of service, in the record of supplier of service. अगर उसके रिकॉर्ड में लोकेशन है तो वो, however if the location of recipient of service not available, अगर लोकेशन अवेलेबल नहीं है तो सप्लायर ऑफ सर्विस, तो अगर लोकेशन अवेलेबल नहीं है तो यहाँ पे राजस्थान जो है वो प्लेस ऑफ सप्लाई माना जाएगा। चलो अब दूसरा क्या कहते हैं वो, Mizu Machine Limited registered in the state of Andhra Pradesh supplied a machinery to KN Wind Farms Limited registered in the state of Karnataka. मतलब सर्विस मशीन सप्लाई की मतलब सप्लाई ऑफ गुड्स है, और किसको सप्लाई किया? कर्नाटका, जो रजिस्टर्ड पर्सन है। However this machinery was assembled and installed at the windmill KN Wind Farm Limited which was located in Tamil Nadu. ख्याल रहे, अगर आपको याद होगा तो कोई गुड्स हमने असेंबली और इंस्टॉलेशन से करवाया, सुनना, असेंबली और इंस्टॉलेशन से करवाया, तो जहां असेंबली और इंस्टॉलेशन हुआ वो प्लेस ऑफ सप्लाई माना जाएगा। गलती क्या कर दोगे, कर्नाटका तो प्लेस ऑफ सप्लाई कर्नाटका नहीं, बाहर होगा कर्नाटका का, उससे हमें कोई लेना देना नहीं, बिलिंग होगा कर्नाटका का भी, उसमें कोई लेना देना, जहां असेंबल और इंस्टॉल हुई वो प्लेस ऑफ सप्लाई माना जाएगा। तो ऐसे केस में कहाँ असेंबल इंस्टॉल, तमिलनाडु, तो आपका प्लेस ऑफ सप्लाई कहाँ माना जाएगा बेटा, तमिलनाडु। तो देखो सेक्शन टेन वन डी कहता है कि अगर आप कोई इंस्टॉल असेंबल करके ओके साइट पे गुड्स सप्लाई कर रहे हो, सेक्शन टेन में कवर होगा, ओके, तो वो केस में जहां असेंबल और इंस्टॉल हुआ वो आपका प्लेस ऑफ सप्लाई माना जाएगा। तो आपका प्लेस ऑफ सप्लाई तमिलनाडु माना जाएगा। केयरफुली और अच्छे से लिखना, बहुत ही इजी इजी क्वेश्चंस इस बार के आरटीपी में है। Next question number nine, Happy Construction Limited, a registered builder under GST in the Bangalore, Karnataka, has got a permission to build five floor from the municipal project for one of its project at Surajnagar. Aditya Construction, a neighboring house project, approached Happy Construction Limited to discuss regarding blockage of sunlight issue arising out of construction of five floors and asked it to build only three floors for which twenty lakhs was offered as a compensation. Happy Construction Limited agreed to the offer. It may noted that Aditya Construction is not ready to pay any further amount to Happy Construction Limited in addition to amount already agreed. Briefly explain with correct legal provision whether the above amount received as a compensation is liable to GST or not. If consideration are taxable, then calculate the GST is payable. मतलब क्या कि भाई ये जो है, एक बार देखो, Happy Construction Limited registered in the builder GST got a permission to build five floor from the municipal from the municipal project, one of his project at Surajnagar. Aditya Construction, a neighboring housing project, approached Happy Construction Limited to discuss regarding blockage of sunlight and issue arising of construction floor कि भाई स, स, तू पांच फ्लोर का बिल्डिंग बांध रहा है, सनलाइट आ रहा है, सनलाइट ब्लॉकेज हो रहा है, तो भाई तू तीन फ्लोर के ऊपर नहीं बांधेगा, जिसके लिए मैं तुझे कंपेंसेशन देता हूँ बीस लाख रुपए। तो इसको कुछ ना करने का पैसा मिला, कुछ याद आया, रिफ्रेनिंग टॉलरेंस वगैरह, तो क्या उसके ऊपर gst आएगा? तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हो तो सबसे पहले यहाँ फाइव ई शेड्यूल टू क्या कहता है कि अगर agreeing obligation to refrain from an act to tolerate and situation act, ये सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा।
इन दिस केस और एक सर्कुलर था कि अगर रिफ्रेनिंग और टॉलरेंस अग्रीड होगा, ओके, अग्रीड होगा, स्पेसिफिक एग्रीमेंट होगा, एक इससे रिलेटेड सर्कुलर था जो लिक्विडेटेड डैमेजेस वगैरह से रिलेटेड था कि अगर रिफ्रेनिंग टॉलरेंस अग्रीड है, स्पेसिफिक है, इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्ट है, okay, and not incidental to process है, तो उसके ऊपर gst आएगा। तो ऐसे केस में ये अग्रीड था कि भाई यहाँ पे condition to be complied, there must be express implied agreement है एंड कंसिडरेशन फ्लो हो रहा है, तो वो सिचुएशन में जहाँ तक है ये टैक्सेबल होगा और उसके ऊपर gst निकाला जाएगा। ओके, gst निकाला जाएगा। तो ये हमने देखा क्वेश्चन नंबर 9। उसके बाद में यहाँ पे क्वेश्चन बी लेते हैं, क्वेश्चन 9 का B. Aggregate turnover of Messrs Mangal and Company registered person for a financial year 22-23 was 8 crores. It approaches you as a GST consultant for issue of e-invoicing. Advise whether it is mandatory to issue e-invoice. Yes बेटा, अभी लिमिट हो गई 5 करोड़ और 5 करोड़ के ऊपर अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर किसी भी फाइनेंशियल ईयर में सिंस ट्वेंटी, uh, सिंस 2017-18 पिछले कोई भी प्रोसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में 5 करोड़ के ऊपर होगा तो आपको ई इनवॉइस मैंडेटरी हो चुका है। तो आपको जो है ये ई इनवॉइस ओके यहाँ पे मैंडेटरी हो गया है और आपको ये इनवॉइस यहाँ पे बनाना पड़ेगा। Also list out the entity which are exempt from the mandatory requirement of e-invoices. तो ई इनवॉइसेस किसको नहीं बनाना पड़ता है, आपको याद है? यस और नो? ओके, तो यस गवर्नमेंट को नहीं बनाना पड़ता है। तो ये ई इनवॉइस पे क्वेश्चन उन्होंने पूछा है। ओके, तो देखो यहाँ पे लिमिट जो है वो अभी 5 करोड़ है, 5 करोड़ की लिमिट है और बी टू बी सप्लाईज के केस में होगा। Hence it is mandatory for Mangal and company to issue invoice. और बी टू बी के केस में इनवॉइस होता है और किसको नहीं है, तो ये लर्न करके जाना। स्पेशल इकोनॉमिक जोन यूनिट को इनवॉइस नहीं है, उसके बाद में बैंकिंग कंपनी को नहीं है, उसके बाद में गवर्नमेंट डिपार्टमेंट लोकल अथॉरिटी को नहीं है, जीटीए को नहीं है, पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्विस ओके, अ, को नहीं है, person supplying service by exhibition in multiplex, इनको भी ई इनवॉइस की जरूरत नहीं है। चलो ये था क्वेश्चन नंबर नाइन ए। अब टेन ए ले लेते हैं। Ramlala enterprises registered in Delhi is engaged in the supply of interior decoration service to Andhra Bhavan located in Delhi. Very good. Service contract is entered into with the government of Andhra Pradesh, registered only in Andhra Pradesh. The total contract value inclusive of GST is fifteen lakh fifty thousand and payment for such sum is due in October 2023. You are required to determine the amount of tax, if any, to be deducted in the above case, assuming the rate CGST, SGST or IGST, 9% each. Will your answer different if Ramlala Enterprise is registered under the composition scheme? Very important. Very important. अच्छा क्वेश्चन है। ओके, अच्छा क्वेश्चन है। अब ध्यान से देखिएगा यहाँ पे टीडीएस और टीसीएस पर क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन टीडीएस पर है। अगर कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू ढाई लाख के ऊपर होगी, ओके, एक्सक्लूडिंग gst, तो कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू पंद्रह लाख पचास हजार है और पंद्रह लाख पचास हजार में से अगर gst हम बैकवर्ड कैलकुलेशन से निकाल भी दें, क्योंकि विदाउट gst आपको वैल्यू लेनी है, एक्सक्लूडिंग gst, तो gst रेट यहाँ पे 18% है, तो fifteen lakhs fifty thousand divided by, okay, divided by, uh, hundred and eighteen into hundred अगर हम लेते हैं तभी ये थर्टीन लैक्स थर्टीन थाउजेंड कुछ अभी अमाउंट आता है, ढाई लाख के ऊपर ही है। अगर कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू ढाई लाख के ऊपर है तो टीडीएस कट होगा, टीडीएस कट होगा। डन। यहाँ पे ये तो बात यहाँ क्लियर हो गई। दूसरी बात अगर हम यहाँ देखेंगे तो टीडीएस उसके एक प्रोविजो है, जाके जरूर पढ़ना टीडीएस में। और प्रोविजो क्या है, अगर आपका लोकेशन ऑफ सप्लायर और place of supply same state में होगा, लोकेशन ऑफ सप्लायर और place of supply same state में होगा और रिसिपिएंट अदर स्टेट में होगा, तो वो सिचुएशन में यहाँ पे टीडीएस नहीं कटेगा। देखो, Ramlala enterprises registered in Delhi is engaged in the supply of interior decoration service of Andhra Bhavan located in Delhi. मतलब रामलला कहाँ का है? राम, सॉरी, रामलला नहीं, रामलाल, रामलला ही है, रामलला ही है। रामलला कहाँ का है? दिल्ली का है। और आंध्र भवन जो दिल्ली में है, आंध्र भवन जो दिल्ली में है, ओके, उसका उसने क्या इंटीरियर डेकोरेशन सर्विस लिया। अब इसमें प्लेस ऑफ सप्लाई के भी कॉन्सेप्ट है और क्वेश्चन रियली बहुत अच्छा है, एग्जाम में आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो अब उसने इंटीरियर डेकोरेटर सर्विस का ये लिया। अब इंटीरियर डेकोरेटर सर्विस का जो है उसने यहाँ पे, हाँ, इंटीरियर डेकोरेटर सर्विस का उसने जहाँ तक है कॉन्ट्रैक्ट ले लिया। अब इंटीरियर डेकोरेटर सर्विस का जो उसने कॉन्ट्रैक्ट लिया है तो ये in relation to immovable property है, इसलिए आप प्लेस ऑफ सप्लाई इस चैप्टर में जाते हो और सेक्शन 12(3 देखते हो। अगर आपकी service in relation to immovable property including interior decorator, तो जहाँ इमूवेबल प्रॉपर्टी होगी वो आपका प्लेस ऑफ सप्लाई माना जाएगा। मतलब आपका प्लेस ऑफ सप्लाई कहाँ माना जाएगा? तो आपका प्लेस ऑफ सप्लाई दिल्ली माना जाएगा। आपका प्लेस ऑफ सप्लाई कहाँ माना जाएगा? तो वो दिल्ली माना जाएगा। तो लोकेशन ऑफ सप्लायर, सुनिए, location of supply same state में है, प्लेस ऑफ सप्लाई भी सेम स्टेट में है, ओके, और रिसिपिएंट जो है, रिसिपिएंट आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट है और नो डाउट गवर्नमेंट है और वो आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट है। अब टीडीएस कौन से केस में कट होता है? अगर सर्विसेज गवर्नमेंट को दिया, नो डाउट सर्विसेज गवर्नमेंट को दिया, कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू ढाई लाख के ऊपर है, तो यहाँ गवर्नमेंट ने टीडीएस काटना चाहिए। लेकिन एक प्रोविजो मैंने आपको पढ़ाई हुई है, जाके पढ़ना। अगर लोकेशन ऑफ सप्लाई और place of supply same state में हो, सेम स्टेट में हो, तो टीडीएस नहीं कटता है। टीडीएस कब कटेगा? ओके, जब ये, अ, तीनों एक ही स्टेट में हो या फिर सप्लायर एक स्टेट में, प्लेस ऑफ सप्लायर और रिसिपिएंट दूसरे स्टेट में होना चाहिए। अगर लोकेशन ऑफ सप्लायर, ध्यान रखना, लोकेशन ऑफ सप्लायर और place of supply same state में हो तो टीडीएस नहीं कटेगा। तो ऐसे सिचुएशन में जहाँ तक देखा जाए तो यहाँ पे क्यों नहीं कटेगा? क्योंकि बेटा ओके ये आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट अगर टीडीएस काट काटेगी तो टीडीएस कट करने के लिए सेम स्टेट का सीजीएसटी एसजीएसटी चाहिए या आईजीएसटी चाहिए। यहाँ पे जो gst लगेगा, क्योंकि एलओएस और पीओएस सेम स्टेट में, तो यहाँ सीजीएसटी और दिल्ली का एसजीएसटी लगेगा और दिल्ली का एसजीएसटी का टीडीएस ये नहीं काट सकता, इसलिए यहाँ टीडीएस नहीं कट होगा। चलो आपको नहीं समझा होगा तो एक लाइन में याद रखना, एलओएस और पीओएस सेम स्टेट में होगा और रिसिपिएंट अदर स्टेट में होगा तो वो केस में टीडीएस नहीं कटता है। तो अगर मैं आपको इसका आंसर ले तो यहाँ पे देखिए टीडीएस टू परसेंट होगा। टीडीएस ओके, उन्होंने पूरा लिखा कि टीडीएस टू परसेंट कट होता है। कौन करेक्ट होगा कि अगर इतना पूरा लिखने की जरूरत नहीं, आप तो शॉर्ट में लिख सकते हो कि गवर्नमेंट एस्टेब्लिशमेंट ने ओके सर्विस अगर गवर्नमेंट को लोकल अथॉरिटी को प्रोवाइड किया तो टीडीएस कट होता है। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे ये बहुत ही बड़ा दे दिया उन्होंने, बहुत ज़्यादा बड़ा दे दिया। डायरेक्ट आप प्रोविजो, हाँ आपको मेन मेन पॉइंट क्या लिखना है, अगर कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू यहाँ पे एक्सक्लूडिंग gst two lakh fifty thousand के ऊपर होगी तो टीडीएस टू परसेंट से कट होगा। आंसर बहुत बड़ा दिया, इतना बड़ा लिखने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में उन्होंने कौन कौन केस में टीडीएस कटता है ये लिस्ट लिखने की जरूरत नहीं, आप सिर्फ इतना लिखो कि if service provided to government और लोकल अथॉरिटी तो in that case TDS is deductible, ये सेकंड पॉइंट होना चाहिए। टीडीएस दो परसेंट डिडक्ट होता है, लेकिन एक प्रोविजो है, हाँ ये प्रोविजो पूरी अच्छे से लिखना, ये प्रोविजो अच्छे से लिखना कि अगर आपका location of supply and place of supply same state में हो और रिसिपिएंट डिफरेंट स्टेट में हो तो वो केस में टीडीएस नहीं डिडक्ट होता है। ओके, तो ऐसे केस में हाँ ये भी लिखना कि गिवन केस में service in relation to immovable property है, ओके, तो उसका प्लेस ऑफ सप्लाई यहाँ दिल्ली फिक्स होगा, hence TDS is not deductible, वो केस में टीडीएस डिडक्टिबल नहीं होगा। और कंपोजिशन, एक सवाल और पूछा था कि कंपोजिशन स्कीम डीलर को अगर सप्लाई किया तो टीडीएस कटता है क्या, तो answer will remains unchange even if Ramlala enterprises is registered under composition scheme. तो देखो कंपोजिशन स्कीम वाले को दो या किसी को दो, ये प्रोविजो क्या कहती है, ये प्रोविजो कहती है कि location of supplier and place of supply same state में हो तो वो केस में टीडीएस नहीं कटता है। ओके, क्यों? क्योंकि वो केस में जहां तक है वो स्टेट का सीजीएसटी और एसजीएसटी लगता है और रिसिपिएंट उसको कट नहीं कर सकता। तो यहाँ ये जो हमने क्लॉज ए देखा था, बी देखो, examine the implication of GST on supply of food and beverages at cinema hall. एक क्लैरिफिकेशन है और ये अमेंडमेंट, अगर आपने अमेंडमेंट देखी होगी तो अमेंडमेंट में एक क्लैरिफिकेशन है। Food and beverages in a cinema hall, ध्यान सुनना, food and beverages in a cinema hall जहां तक देखा जाए तो ये रेस्टोरेंट और कैटरिंग में क्लासीफाई होगा। हाँ ध्यान सुनना, क्लैरिफिकेशन था कि अगर ये यहाँ कब रेस्टोरेंट में क्लासीफाई होगा और कब टिकट का पार्ट माना जाएगा, तो ये जो okay cinema operator eating joints wide term includes refreshment and eating stock counters at restaurant at cinema also. Cinema operator may run this refreshment eating stall, okay, kiosk or counters.
और restaurant themselves, और they may give the contract to third party. Customer may like to avail service supplied by this refreshment snack counter or choose not to avail these services. Further, cinema operator can also install vending machine and supply the recreational service and through a coin operator machine and etc. यहां से इंपॉर्टेंट है, वो जाने दो स्टार्टिंग है, यहां से इंपॉर्टेंट है। Supply food और beverages in cinema is taxable as restaurant service as long as food and beverages are supplied by as a part of service and supplied independently. मतलब सिनेमा हॉल में <coughs> ये पार्ट वाला इंपॉर्टेंट है कि अगर सिनेमा हॉल में आप जो गए, आपने अलग से खरीदा, आपके पास ऑप्शन है और आपने वो इंटरवल में जाके खरीदा, तो वो रेस्टोरेंट सर्विस में क्लासीफाई होगा। <clears throat> लेकिन अगर सप्लाई फूड क्लब टुगेदर <coughs> आपकी टिकट के साथ आपने जब टिकट बुक की उसके साथ पॉपकॉर्न बुक कर दिया तो फिर वो कंपोजिट सप्लाई माना जाएगा। आपने कंबाइंड बुकिंग की तो नेचुरली बंडल कंपोजिट सप्लाई माना जाएगा, और वो केस में वो पॉपकॉर्न या जो भी ईटिंग, ईटेबल आइटम्स आपको प्रोवाइड किए उसमें जो टिकट का रेट है, प्रिंसिपल सप्लाई का रेट है, वो लगेगा। तो इसमें दो पार्ट है, अगर आपने इंडिपेंडेंटली खरीदा तो वो रेस्टोरेंट वाला रेस्टोरेंट सर्विस का जो रेट रहेगा 5% वो लगाएगा, और जो माल उसने टिकट के साथ कंपोजिट सप्लाई में बेचा, ओके कंपोजिट सप्लाई में बेचा, तो उस पर वो जो है टैक्स जो लगाएगा, वो जो टिक, टिकट का जो मेन रेट होगा 18%, वो as a composite supply classify होगा। ये अच्छा क्वेश्चन है, क्लैरिफिकेशन है, ये पढ़ के जाना। तो इस तरह से बेटा जहां तक देखा जाए ये क्वेश्चन 10 ए और बी हमने कंप्लीट किया। तो चलिए लास्ट वाला क्वेश्चन अच्छा था, ट्रिकी क्वेश्चन है, इस पे एग्जाम में सवाल आ सकते हैं, तो इस तरह से हमने आरटीपी खत्म कर दिया है। सो दोस्तों बस इतना ही कहूँगा कि यहाँ पे जो है <clears throat> आरटीपी के मोस्ट ऑफ द अमेंडमेंट्स भी इन्होंने कवर किया आरटीपी में, तो आरटीपी अच्छे से करके जाइए, कुछ क्वेश्चंस लिख के देखिए तो आपको डेफिनेटली हेल्प होगा। चलो तो चलिए दोस्तों, इस तरह से हमने जो है आरटीपी का डिस्कशन देखा। अब थोड़ा मैं आपको गाइडेंस दे देता हूँ कि आपका पेपर स्ट्रक्चर कैसे होगा और हमारा एबीसी एनालिसिस कैसे होगा और आने वाले टाइम में आपको किस तरह से यहाँ पे अप्रोच रखना है एग्ज़ाम पर्पज़ के लिए। मैं आपको एक बात बता दूँ कि टैक्सेशन में आप 80 प्लस इजीली ले सकते हो और gst में अगर आपको gst इजी लगता है तो gst में आउट ऑफ 50 आप 40 प्लस आराम से ले सकते हो। चलिए तो थोड़ा मैं आपका अभी न्यू स्कीम में पेपर स्ट्रक्चर कैसे रहेगा ये आपको बताऊंगा। तो मॉक टेस्ट पेपर का मैं बेस लेना चाहूँगा क्योंकि अभी पुराना तो कोई पेपर न्यू स्कीम में नहीं है, क्योंकि gst जो है यहाँ पे 50 मार्क्स का है। तो gst 50 मार्क्स का <clears throat> पहले 40 मार्क्स का था, अब 50 मार्क्स का है। तो पेपर स्ट्रक्चर जो रहेगा और उसमें क्वेश्चंस जो रहेंगे इसमें यहाँ पे जो है थोड़ा थोड़ा चेंज होगा। तो अभी मेरे पास आपका मॉक टेस्ट पेपर है, तो मॉक टेस्ट पेपर ये मैं बेस लेना चाहूँगा जिसके मुझे लगता है ऐसा ही आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा और कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपने ध्यान रखनी चाहिए जिसके बारे में हम बात करेंगे।
नाउ जैसे पेपर टैक्सेशन कर लेते हैं तो थ्री आवर्स और हंड्रेड मार्क्स का आपको रहेगा। इनकम टैक्स आपको फिफ्टी मार्क्स का होता है। अब इनकम टैक्स जो फिफ्टी मार्क्स का होता है यहाँ पे इसमें दो डिवीजन होते हैं, division A multiple choice questions, और यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में या ये जो एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं इसमें कुछ स्टूडेंट से मिस्टेक ये हो जाती है कि जो भी आपका करेक्ट आंसर होगा, ओके, जैसे इनकम टैक्स में डिवीजन ए जो आपको रहेगा करेक्ट आंसर होता है तो उसके लिए आपको O M R, O M R sheet मिलती है, तो उसमें आपको टिक करना होता है। बहुत से स्टूडेंट से मिस्टेक क्या हो जाती है कि वो जो है डिस्क्रिप्टिव जो आंसर शीट मिलती है उसमें वो ए बी सी डी लिखते हैं। हाँ, ये मिस्टेक होती है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि डिस्क्रिप्टिव आंसर शीट में आपको एमसीक्यू के आंसर्स नहीं लिख, लिखना है, ओएमआर शीट मिलती है उसमें आपको टिक करना है। ये इंस्टीट्यूट ने क्लियरली कहा है कि अगर आपने एमसीक्यू के आंसर डिस्क्रिप्टिव आंसर शीट में लिखे तो वो चेक नहीं किए जाएंगे। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। अभी एमसीक्यू क्वेश्चन जो आता है जनरली एमसीक्यू ऐसे स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं आते हैं, जनरली एमसीक्यू ए, ए, एक या दो मार्क के स्ट्रेट फॉरवर्ड एमसीक्यू आते हैं, एमसीक्यू केस स्टडी बेस आते हैं। जैसे यहाँ पे इनकम टैक्स आप देखोगे तो इनकम टैक्स में ये केस स्टडी है और ये जो केस स्टडी दी गई है इसके बेस पर उन्होंने एमसीक्यू क्वेश्चंस पूछे। जैसे आरटीपी में हमने सॉल्व किया और आरटीपी में एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस जो किस तरह से पहले केस स्टडी देखा और उसके ऊपर क्वेश्चंस पूछे हैं, उस तरह से आपको होते हैं, जिसमें कैलकुलेशन पार्ट वगैरह सब कुछ होता है। जब आप कैलकुलेशन पार्ट करते हो तो थोड़ा रफ में आपने यहाँ पे पेपर पे भी लिख दिया तो चलेगा, या फिर आपकी डिस्क्रिप्टिव आंसर शीट होती है तो उसके लास्ट के दो पेजेस रफ वर्क करके ले लेना, ओके, यानी वो लिख ही देना ऊपर टाइटल रफ वर्क, लास्ट के दो पेजेस, और उसमें जो है आप इसका आंसर ट्राई करो और फिर जो है यहाँ पे इसका आंसर प्रॉपरली सिलेक्ट करो। कभी कभी क्या होता है कि आ, अगर आंसर बड़ा लंबा रहा, आपको टिक तो करना है पर उसका आंसर कैलकुलेशन बड़ा लंबा रहा तो यहाँ जगह नहीं मिलती है। स्टूडेंट से एक मिस्टेक ये होती है कि वो क्या करते हैं, यहीं कोशिश करते हैं, बाजू में लिखते रहते हैं, क्योंकि आपको जो है फाउंडेशन की आदत है, सीपीटी की आदत है, मैथमेटिक्स वगैरह आप साइड में लिखते हो और फिर ओके जहाँ तक देखा जाए तो आंसर निकाल लेते हो, लेकिन यहाँ जगह ना मिलने की वजह से आपकी मिस्टेक्स हो सकती है। इसलिए मैं यही कहूँगा कि आपका जो आंसर डिस्क्रिप्टिव आंसर शीट है उसके लास्ट के दो पेजेस ऊपर टाइटल दे देना रफ वर्क करके, ओके, और वो यूज़ कर लेना तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपने एमसीक्यू के लिए ध्यान रखना है। ये तो स्टार्टिंग में इनकम टैक्स का उन्होंने दिया है, ये तो आपकी इनकम टैक्स की फैकल्टी बताएगी पेपर स्ट्रक्चर क्या होता है, जिसमें डिवीजन भी होता है डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस। तो आपको इनकम टैक्स में 15 मार्क्स के लिए जो है, सॉरी इनकम टैक्स यहाँ पे यस फिर आपके जो एमसीक्यू क्वेश्चन है वो एक मार्क दो मार्क के हिसाब से आएंगे, ऐसे फिफ्टीन मार्क के एमसीक्यू क्वेश्चंस आएंगे, maybe case study based questions आएंगे, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस भी तीन चार क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं, लेकिन एक क्वेश्चन आपका केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन रहेगा ही। डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस यहाँ पे दिए हैं, ये तो आप देख सकते हो। मैं थोड़ा gst की तरफ आता हूँ। अगर हम बात gst की करें तो gst सॉरी हाँ gst की बात करें तो इसमें भी डिवीजन ए जो होता है वो एमसीक्यू क्वेश्चन होगा, फिफ्टीन मार्क्स का होगा। अगर आप केयरफुली देखते हो तो इन्होंने केस स्टडी बनाई और केस स्टडी के बेस पर एमसीक्यू क्वेश्चंस पूछे गए हैं। कभी-कभी क्या होता है कि आपको case study based MCQ questions पूछेंगे और कुछ एमसीक्यू स्ट्रेट फॉरवर्ड, जैसे ट्वेल्व मार्क्स के एमसीक्यू केस स्टडी पे केस पूछे और क्या ओके बाकी जो थ्री मार्क्स के एमसीक्यू जो है स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछे। इसलिए जब आप एमसीक्यू की प्रैक्टिस करोगे ना तो स्ट्रेट फॉरवर्ड एमसीक्यू कुछ स्टूडेंट्स के यहाँ पे जब एमसीक्यू की पीडीएफ देखते हैं मेरी, जो मैं आपको लॉगिन में देता हूँ वो आपके सेल्फ स्टडी के लिए, तो कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि वो जो स्ट्रेट फॉरवर्ड वाले एमसीक्यू कर लेते हैं और केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यू तब आते हैं तो छोड़ देते हैं। ऐसा मत करना। ओके, क्यों? क्योंकि ट्वेल्व मार्क्स के आसपास अगर केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यू आता है तो आपको आदत चाहिए कि केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यू में आंसर्स निकालने की। इसलिए मैं आपको स्ट्रांगली सजेस्ट करूंगा कि आप केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यू जो है वो पहले अच्छे से कर लो, आप उतना ही करके जाओ, बाकी आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड एमसीक्यू ओके वो तो क्या है सब नए आते हैं, आप कितना भी स्ट्रेट फॉरवर्ड एमसीक्यू जो है वन लाइन एमसीक्यू या ये पढ़ के जाओ तो भी वो नया ही आता है। ओके, इसलिए जहाँ तक देखा जाए तो उसको टाइम पे ही आपके कितने कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है उसके बेस पर आप सॉल्व करोगे। लेकिन जहाँ तक देखा जाए ये जो केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यू है एटलीस्ट पंद्रह बीस एमसीक्यूज की केस स्टडीज पढ़ के जाओ, या जितना भी आपसे पॉसिबल है, मतलब मैंने पंद्रह बीस बोल दिया और आपका नहीं हुआ तो टेंशन आ जाएगा, जितना भी है तो उसकी आदत करके जाओ, सो that आपको समझ में आएगा कि केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यू का किस तरह से आंसर देना चाहिए और किस तरह से हमने कैलकुलेशन करना चाहिए। तो अब आते हैं डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन जो आपको यहाँ पे थर्टी फाइव मार्क्स के लिए होता है। अब देखो थर्टी फाइव मार्क्स के लिए डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस होता है। जब आप gst लॉ पढ़ते हो तो gst लॉ में आप क्या सोचते हो? आप ये सोचते हो कि यार ये तो थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है और कि पढ़ के जाना पड़ेगा। ऐसा नहीं है। अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे तो पहला क्वेश्चन टोटली न्यूमेरिकल क्वेश्चन है। हाँ, आपको नोट्स लिखने की आदत होनी चाहिए, रिमार्क्स लिखने की आदत होनी चाहिए। मैं आपने अगर मेरा रेगुलर क्लास किया होगा तो मैंने आपसे बहुत लिखवा लिया रिमार्क्स, ओके, तभी भी आपको किस तरह से रिमार्क देना चाहिए उसकी आदत पहले से ओके आपको होनी चाहिए। इसलिए जब आप मेरा क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो ऐसा टेबल वेबल सॉल्व करके ये तो रफ में कर लो जितना फास्ट हो सके। मैंने क्लास में जब आपसे करवाया तो ऐसे ही प्रैक्टिस करवाया कि वो रफ में कर लो जितना है, लेकिन जब आप रिमार्क लिखते हो तो पूरा लिखो, ओके, पूरा रिमार्क लिखो, तो ये बहुत जरूरी है। आप यहाँ पे पहला क्वेश्चन जो आएगा क्वेश्चन नंबर वन, अब देखो ये ख्याल रखना, क्वेश्चन नंबर वन आपका कंपलसरी आएगा, आपको ऑप्शन नहीं रहेगा। क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी आएगा, यही पैटर्न रहेगा। और attempt any two questions out of remaining three, तो जो रिमेनिंग थ्री है उसमें से दो क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं और एक क्वेश्चन आपको ऑप्शन मिल जाता है। अब आपने आ, आपका एक सवाल हो सकता है कि जब सर जब हम पेपर सॉल्व करने जाएंगे तो क्या हमें पहले gst सॉल्व करना है, तो कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। आप पहले gst खत्म कर सकते हो, बाद में इनकम टैक्स खत्म कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। दोनों की आंसर शीट्स आपको अलग अलग मिलेगी। ओके, तो जैसा आपको कंफर्टेबल हो, gst इजी लग रहा हो तो आप gst ले लेते हो। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स पहले gst ले लेते हैं, सो दैट एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाता है और फिर इनकम टैक्स में आते हैं। लेकिन इसमें आप ध्यान रखना, टाइम मैनेजमेंट बिल्कुल प्रॉपर रखना। अगर gst ले रहे हो तो आपका डेढ़ घंटे में gst खत्म होना चाहिए, इस तरह से आप प्लान करना। अब देखो यहाँ पे आ, आपको एक क्वेश्चन ऑप्शन मिल जाता है, इसलिए क्वेश्चन को क्वेश्चन नंबर वन जो है ये तो बाद में, ये तो कंपलसरी है, इसलिए इसको पढ़ने में पहले टाइम वेस्ट मत करना। आप क्वेश्चन नंबर टू पढ़ो, थ्री पढ़ो और फोर पढ़ो। जैसे question number two, okay question number two, उसके बाद में क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर पढ़ो और एक प्रॉपर प्लानिंग करो कि इसमें से दो क्या सिलेक्ट करना है। कभी कभी क्या हो जाता है, क्वेश्चन नंबर वन टू जो है इसमें का, ओके जब समझ लो सब क्वेश्चन ए है, सब क्वेश्चन बी है और क्वेश्चन नंबर थ्री में ए बी है, उसका ए आपको नहीं जम रहा है, इसका बी नहीं जम रहा है, अब उसका भी एक पार्ट नहीं जम रहा है, इसका भी एक पार्ट नहीं जम रहा है, या फिर अब इस ऐसा अगर कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, या क्वेश्चन नंबर फोर का भी कोई एक आधा क्वेश्चन, अब अच्छा क्वेश्चन नंबर फोर में और भी मिल जाता है आपको, यानी ये या ये, ओके तो आपको ये और भी मिल जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में मैं जस्ट आपको ये कहना चाहूँगा, ये बात का ध्यान रखना कि अगर आपके सामने ऐसा कॉन्फ्लिक्ट आ जाए कि इसका ये जम रहा है, इसका ये नहीं जम रहा है, तो वहाँ थोड़ा सोच के समझ के रिलैक्स होके डिसाइड करना कि अगर ऐसा कॉन्फ्लिक्ट आ जाए कि इसका भी नहीं जम रहा है इसमें, तो इसमें से बेटर और कौन सा अच्छा आपको जमेगा। या बहुत सी बार आप ऐसा देखना कि चलो बी इसका भी नहीं जम रहा है तो इसका ए भी नहीं जम रहा है, पर जो जम रहा है जिसमें आप ज़्यादा अच्छे मार्क्स इसमें स्कोर कर सकते हो, उस तरह से सिलेक्शन करना। ये सिलेक्शन पहले फिक्स करना, बाद में क्वेश्चन नंबर वन पढ़ना, ओके, सो दैट बाद में आपका टाइम ना जाए। तो आप इस बात का ध्यान रखना। उसके बाद में मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि क्वेश्चन नंबर वन, अब क्वेश्चन नंबर वन जो है ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है और ये दस मार्क का क्वेश्चन है, ये दस मार्क का क्वेश्चन है बेटा। अब पहले दस मार्क के क्वेश्चंस आपको कैसे आते हैं, आपने अगर मेरा क्वेश्चन देखा होगा तो क्वेश्चन में मैंने आपको जो है यहाँ पे आ, आखिरी चैप्टर दिया हुआ है कंपटीशन ऑफ gst, वो सारे ओके दस मार्क वाले क्वेश्चन है, एट टू टेन मार्क्स वाले क्वेश्चन है। तो आप इसकी प्रैक्टिस अच्छे से करना है आपको, और इसकी प्रैक्टिस कैसे करना है आपको, मैं आपको ये बता दूं कि एक टाइम फिक्स कर देना। अभी दस मार्क के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मिनट लगने चाहिए, तो ये पंद्रह मिनट के तो मेरे जो लास्ट वाला चैप्टर है कंपटीशन ऑफ gst, हर क्वेश्चन को लेके बैठो ओके, और वो डिसाइड करो कि आपको 15 मिनट में वॉच टाइम लगा और 15 मिनट में सॉल्व करके हो जाना चाहिए। तो अगर उसमें सेवन एट क्वेश्चन मैंने दिए तो उसमें से चार क्वेश्चन सेलेक्ट करो, चार में से चार लिख के देखो, विद इन टाइम लिख के देखो। अगर आप ये प्रैक्टिस करके जाते हो तब जाके वो एग्जाम में आपका हाफ आवर में कंप्लीट होता है। तो इस पे आपकी अच्छी प्रैक्टिस होनी चाहिए। ओके, तो ये मॉक टेस्ट पेपर है बेटा, ये मॉक टेस्ट पहले आप जो है अपना रिवीजन कर लो और फिर मॉक टेस्ट पेपर के क्वेश्चन ट्राई करो, 15 मिनट्स में होते हैं क्या। ये जितना प्रैक्टिस करोगे, हो सकता है आपके 20 मिनट्स लग जाए, 25 मिनट्स लग जाए, हाफ आवर लग जाए। डरना मत, डरना मत। मैं आपको एक लाइन में बता देना चाहता हूँ कि अब डरने के लिए, डर के लिए भी टाइम नहीं है आपके पास, डरने के लिए भी टाइम नहीं है। ओके, तो जब भी डर ऐसा लगे तो उसको कहो कि भाई तेरे लिए भी अब मेरे पास टाइम नहीं है, इसलिए बिल्कुल अगर आधी घंटा भी लग रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन आप इस डर से प्रैक्टिस ही नहीं करोगे कि यार ओके आधी घंटा लग रहा है मैं क्या करूँ, ओके छोड़ दो, मैं नहीं ऐसा नहीं करूँगा, मत करना है ऐसा। ओके, एटलीस्ट तीन चार क्वेश्चन सॉल्व करने करके देखो, आधी घंटा है तो लगने दो आधी घंटा। ओके, क्यों? क्योंकि अभी उस मोमेंट पे जब तुम प्रैक्टिस करते हो उस मोमेंट पे तुम्हारा माइंड रिलैक्स होता है। ओके, तो उस मोमेंट पे आप कितना भी कोशिश करो तो भी वो फास्ट नहीं जाता है, लेकिन एग्जाम के वक्त आपका माइंड थोड़ा फास्ट होता है। ओके, कभी कभी तो आपने फील किया होगा कि एग्जाम का आधी आखिरी का आधी घंटे में जो जितना लिखते हो उतना आप पहले दो घंटे में भी नहीं लिखते हो, इसलिए वो टाइम पे आपका माइंड दौड़ेगा, बिल्कुल दौड़ेगा अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी तो और आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी अच्छी होगी तो। तो अभी अगर आपको 20-25 मिनट लग रहे हैं तो भी डरने की कोई ज़रूरत नहीं, आप मैनेज कर लोगे। कोशिश करो कि आप 15 से 20 मिनट के बीच में आ जाओ, सो that आपका प्रैक्टिस अच्छा हो। अगर कोई स्टूडेंट ये सोच के जा रहा होगा कि मैं टाइम पे हैंडल कर लूँगा, तो पहला क्वेश्चन डिफिकल्ट जाता है और उसका टाइम चले जाता है इनकम टैक्स केस में या gst में इसमें, और आता हुआ पेपर वो 80 मार्क्स में, सेवेंटी एटी मार्क्स का लिख सकता है। इसलिए मैं आपको इतना ही कहना चाहूँगा कि ये क्वेश्चन की प्रैक्टिस आपकी अच्छी चाहिए। अच्छा, मैं एक बात आपको ये बता दूं कि जब ये क्वेश्चन के आंसर लिखने जाते हो तो इसको ओके 15 मिनट्स अगर नहीं हो पा रहा है तो 2-3 मिनट और बढ़ा दो, और 18 या 20 मिनट के बाद पेन उठा लो, पेन उठा लो, जहां हो वहां से पेन उठा लो। ओके, आगे टाइम और उतना एक दो पेजेस स्पेस छोड़ देना, ये बाद में कवर करेंगे, वहीं के वहीं पेन उठा लो और आगे का शुरू कर दो। इसलिए क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स गलती क्या करते हैं कि नहीं नहीं इसको ही कंप्लीट करेंगे और 45 मिनट्स 50 मिनट्स पहले क्वेश्चंस को लगा देते हैं और फिर आ, आगे के क्वेश्चंस में आते हुए क्वेश्चंस में मिस्टेक्स कर देते हैं। इसलिए 18 टू 20 मिनट्स हो गए आपका, 40% 50% जितना भी हुआ वहां पेन उठा लो, पहले बाकी कंप्लीट करो और इसको फिर आखिरी में कंप्लीट करते रहना। ओके, पढ़कर तो ये ट्राई करना, मतलब पहला क्वेश्चन 15 मार्क्स का होगा जिसमें 10 मार्क्स का पहला सब क्वेश्चन होगा और 5 मार्क्स का सेकंड सब क्वेश्चन होगा, और बाकी जो क्वेश्चंस हो गए आपके यहाँ पे आ, दो क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। तो पहला 15 मार्क्स का है और बाकी क्वेश्चन 10 मार्क के हो गए, 5 5 मार्क्स के आपको क्वेश्चंस आए, अ, सब पार्ट्स आएंगे। ओके, तो 10 मार्क्स ईच, इसमें से आपको दो ही क्वेश्चन सॉल्व करना है, 5 मार्क्स और 5 मार्क्स। जैसे ये 5 मार्क्स का क्वेश्चन है और, अ, सो 4 या 6 मार्क्स का, 4 या 6 ऐसे आ सकते हैं या 5 प्लस 5 ऐसे भी आ सकते हैं, यानी 10 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा। अब मैं आपको एक बात कह दूं कि पूरा अगर 35 मार्क्स का देखो, थ्योरी है इसलिए मत डरना, क्योंकि 15 मार्क्स तो एमसीक्यू में निकल गए। ओके, एमसीक्यू में निकल गए। फिर 35 में से अगर आप देखोगे तो ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है 10 मार्क का, ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है 5 मार्क का, उसके बाद में आगे अगर आओगे तो ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है 4 मार्क का, ये भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन है 4 मार्क का। ओके, ये भी टीडीएस कैलकुलेशन 6 मार्क का क्वेश्चन है, जो आप न्यूमेरिकल बेसिस पे और कमेंट के बेसिस पे लिख सकते हो। इसलिए अगर 35 में से देखा जाए तो 20 से 25 मार्क्स के न्यूमेरिकल क्वेश्चन रिमार्क बेस आते हैं, और जो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आते हैं वो straight forward question generally last वाला रहता है, जिसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड या सर्कुलर बेस्ड क्वेश्चंस वो पूछते हैं। तो मैं आपको स्ट्रांगली सजेस्ट ये करूंगा कि आप जो है यहाँ पे, अ, ये जो है थ्योरी को ज़्यादा टेंशन मत लेना, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस के फॉर्मेट कैसे होते हैं, रिमार्क्स कैसे होते हैं, उसके ऊपर ज़्यादा वेटेज देना। तो चलिए ये पेपर स्ट्रक्चर मैंने आपको बताया मॉक टेस्ट पेपर के बेस पर। मॉक टेस्ट पेपर आपको सॉल्व करना है, कुछ तो आप करो बेटा, सब कुछ ऐसा रेडी मत लेना, कुछ तो आप करो। उसके बाद में नेक्स्ट मैं आपको एबीसी एनालिसिस बता देता हूँ। अगर आपको लिखना है तो एबीसी एनालिसिस में आप लिख सकते हो कि आप चैप्टर वाइज कैसे जाओगे। ओके, और आपको एग्जाम के पीरियड में अच्छा खासा छुट्टी होगा तो आपको भी प्रॉपरली डिसाइड करना है कि किस तरह से, अ, अगर आपको इन बिटवीन 3-4 दिन छुट्टी आ रही होगी, क्योंकि इस बार इलेक्शन की वजह से इन बिटवीन गैप अच्छा खासा रखा है, तो एक 3 घंटे का अब आपको चांस है तो कोई पास एग्जामिनेशन क्वेश्चंस लेके, जैसे आपका पूरा रिवीजन हो जाता है, टाइम वेस्ट मत करना, तो पास एग्जामिनेशन का एक आधा क्वेश्चन पेपर लेके 3 घंटे का टाइम देख के लिख के जरूर देखना, तो वो आपको हेल्प करेंगे। तो एबीसी एनालिसिस में जो आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें आप लिख लो वैल्यू ऑफ सप्लाई, ये, ये एक चैप्टर होता है जिसके ऊपर कंटिन्यूअस मिक्स क्वेश्चन पूछे जाते हैं आईटीसी के साथ, एग्जम्पशन के साथ। दूसरा वैल्यू ऑफ सप्लाई, इस बार प्लेस ऑफ सप्लाई जो है, ओके, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको, आउट ऑफ, मैं आपको कह देता हूँ 35 में से 7 टू 8 मार्क्स प्लेस ऑफ सप्लाई पे आएंगे, इसलिए प्लेस ऑफ सप्लाई ये चैप्टर पकड़े जाना और 5 मार्क टीडीएस पे आ जाएंगे। मेरे तरफ से 12 मार्क्स ले लो आप। ओके, जिसने रट्टा मार दिया प्लेस ऑफ सप्लाई और टीडीएस टीसीएस पे, तो 10 से 12 मार्क्स ले लो आप। ओके, बाकी सारे चैप्टर 25 मार्क्स में खेलना। ओके, लेकिन प्लेस ऑफ सप्लाई और टीडीएस टीसीएस अच्छे से करके जाना। तो place of supply, TDS and TCS, okay, ये अच्छे से करके जाना। उसके बाद में जहां तक देखा जाए तो मैं आपको कहूँगा एग्जम्पशन। एग्जम्पशन ये चैप्टर पे कभी-कभी अच्छे क्वेश्चंस पूछ लेते हैं। उसके बाद में आईटीसी, आईटीसी तो आपको पता है फेवरेट चैप्टर इंस्टीट्यूट का। रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन अगर आप मेरा क्वेश्चन देखते हो और एग्जामिनेशन क्वेश्चन का सीक्वेंस देखते हो तो ज़्यादा क्वेश्चन रजिस्ट्रेशन में आया है। ये भी चैप्टर एक क्वेश्चन आता ही है, यानी मैं अगर आपको तीन चैप्टर निकाल के दूं जो 15 मार्क्स के लिए पूछे जा सकते हैं, कभी-कभी 20 मार्क्स के लिए पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में, तो आउट ऑफ 35, 40 टू 50% क्वेश्चन जो इस बार आएंगे मैं आपको लिख के दे देता हूँ, रट्टा मार लेना place of supply, TDS, TCS और रजिस्ट्रेशन। आईटीसी तो ठीक है, आईटीसी से पूछा ही जाएगा, लेकिन ये तीन चैप्टर ऐसे कि जिसमें 15 टू 20 मार्क्स के क्वेश्चन आपको पूछेंगे। उसके बाद में टैक्स इनवॉइस, टैक्स इनवॉइस आप प्रायोरिटी ए में रखो। उसके बाद में अगर हम देखें बी, तो बी में सप्लाई। अब क्या होता है, जब भी आप पढ़ने बैठते हो तो पहला चैप्टर जो होता है वो सप्लाई होता है, तो पहला चैप्टर सप्लाई, ओके, तो उसमें टाइम लगा देते हो। नहीं नहीं नहीं, अब आप जब रिवीजन और पढ़ने बैठोगे तो पहले ये चैप्टर खत्म करो भाई। इसमें भी मैं आपको बता दूं, पहले प्लेस ऑफ सप्लाई, दूसरा टीडीएस टीसीएस और तीसरा ओके, यहाँ पे जहां तक देखा जाए तो आईटीसी, ओके, तीसरा सॉरी तीसरा registration, ITC, okay, tax invoice, okay. पर ये चैप्टर ना पीओएस टीडीएस टीसीएस आप खत्म करना, इस बार क्वेश्चन आएगी। फिर सप्लाई तो आपको नींद में भी याद आएगा, इसलिए सप्लाई बाद में लो, ओके। उसके बाद में CL composition levy, composition levy, time of supply, time of supply, इसके बाद में accounts and e-way bill, accounts and e-way bill. Generally e-way bill पे वो, हाँ ई वे बिल मैं सेकंड इसमें क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जो लास्ट क्वेश्चन रहता है उसमें ई वे बिल का क्वेश्चन रहता है, क्वेश्चन नंबर 4 में तो ई वे बिल का क्वेश्चन रहता है, रहता ही है मोस्टली, आज तक मैंने देखा है। ई वे बिल भी अगर करके जाओ तो वो क्वेश्चन जम जाता है, लेकिन वो ऑप्शन में भी छूट सकता है, लेकिन पढ़ के जाना चैप्टर, चैप्टर बहुत ईजी चैप्टर है, एटलीस्ट मेरा क्वेश्चन है तो भी पढ़ के जाना। और रिटर्न, ओके, रिटर्न इधर आपने रखा तो भी चलेगा। और प्रायोरिटी सी में आरसीएम, हाँ आरसीएम में प्रायोरिटी सी में मतलब ये चैप्टर इंपॉर्टेंट अनइम्पॉर्टेंट है ऐसा नहीं है, आपकी ये रिवीजन की सीक्वेंस बता रहा हूँ, चैप्टर तो पूरा आपको सिलेबस पढ़ के जाना है। पर आरसीएम क्या करना, आरसीएम पढ़ते वक्त क्या है कि मेरा चार्ट टेबल देख लिया, चार्ट बुक से फटाफट एक आरसीएम को तो ऐसा रखना कि पढ़ते जाना, एक एक घंटे में वो बार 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 रिवाइज करना, और एग्जाम के एक घंटे पहले ताजा ताजा पढ़ के जाना। आरसीएम चिट बना के मत जाना आरसीएम की। आरसीएम, फिर इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन ऑफ gst जो पहला चैप्टर था, और payment of tax, payment of tax, okay. तो बेटा ये कुछ चीज़ें जो है आपको एबीसी एनालिसिस में मैंने स्ट्रक्चर बता दिया है, ओके। और मैं लिख के दे देता हूँ दोस्तों, इस बार जो है place of supply, TDS, TCS, okay, और रजिस्ट्रेशन, इन तीन चैप्टर पे आउट ऑफ 35 40% का सिलेबस रहेगा। मतलब क्या हुआ, तो मतलब ये हुआ कि 35 में से आपको 15 मार्क्स के क्वेश्चन इन तीन चैप्टर पे हो गए। तो ये पहले अच्छे से करके चले जाना दोस्तों आपने। तो चलिए दोस्तों, ये हमने देखा कि आपका एबीसी एनालिसिस कैसे हो रहा। आई होप मेरा गाइडेंस आपको जरूर हेल्प करेगा। ओके, चलिए मॉक टेस्ट पेपर जरूर लिख के ट्राई करो, टेस्ट सीरीज जितना दे सकते हो दो, राइटिंग प्रैक्टिस आपकी अच्छी हो जाएगी। तो इस तरह से हमने जो है यहाँ पे देखा कि आपको कैसे पढ़ना चाहिए।
चलो अब मैं आपको थोड़ा यहाँ पे गाइड करना चाहूँगा कि आपका अप्रोच कैसे होना चाहिए एग्जाम पर्पस के लिए। दोस्तों मैं बस ये बताना चाहूँगा कि मेरा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। जब मैं ओके एग्ज़ाम ऐसे नज़दीक आती थी तो देखो टेंशन तो आएगा ही, स्ट्रेस आएगा ही, उसको उससे आप नहीं बच सकते। पहले मैं भी बहुत परेशान होता था कि यार ये टेंशन क्यों आ रहा है, स्ट्रेस क्यों आ रहा है, उसमें पढ़ाई नहीं हो रही। लेकिन जिस दिन मैंने एक्सेप्ट कर लिया ना कि ये रहेगा ही, चाहे कुछ भी कर लो ये रहेगा ही, ओके, तो मैं बहुत रिलैक्स हो गया और रिलैक्स मूड से मैं पढ़ने लग गया कि भाई ठीक है ये रहेगा मेरे साथ, अपना दोस्त मान लो उसको कि भाई ये दोस्त है, रहेगा मेरे साथ, उसके बिना मैं आगे बढ़ ही नहीं पाऊँगा। आप इंडिया की ऐसी टफेस्ट एग्जाम दे रहे हो जिसकी एक डिग्निटी है। अगर ये एग्जाम में स्ट्रेस नहीं होता, टेंशन नहीं होता, तो भाई साहब फिर तो बीकॉम हो जाता। ओके, इंडिया की टफेस्ट एग्जाम दे रहे हो आप जिसकी एक अलग ही डिग्निटी है। आज भी किसी ने कहा कि ये CA है तो आंखें खड़ी हो जाती है कि भाई अच्छा पढ़ा होगा, इसने स्ट्रेस हैंडल किया होगा, टेंशन हैंडल किया होगा। तो दोस्तों मैं जस्ट आपको ये कहना चाहूँगा कि अब इस टाइम के दौरान स्ट्रेस और टेंशन के साथ आपको किस तरह से पढ़ना है। और पहली बात तो आपको ये बता दूं कि जो भी आप Social Media पे दो दो मिनट तीन तीन मिनट के जो है आप ये जो मोटिवेशन देखते हो, ये टेम्पररी सेटिस्फैक्शन है, टेम्पररी सेटिस्फैक्शन है। क्योंकि आप जो है अभी इस मोमेंट पे जो है एक मैजिकल छड़ी चाहते हो कि भाई ऐसा कुछ छड़ी मिल जाए हाथ में, ऐसी कोई स्टिक मिल जाए कि ऐसे घुमा दिया कि सिलेबस खत्म हो जाए, सब याद रह जाए, सब याद रह जाए। और ये साइकोलॉजी के साथ खेला जाता है। आपको जो है ना, आप जो ऐसे स्क्रॉल करते हो, हाँ ये मोटिवेशन, फिर ये मोटिवेशन, फिर ये मोटिवेशन, कोई शॉर्टकट बता रहा है, कोई पढ़ रहा है, कोई बता रहा है ये पढ़ लो, ये पढ़ लो, ये पढ़ लो, ये पढ़ लो, खत्म हो गया, फिर हाँ और मोटिवेशन। क्यों? क्योंकि आपके मन में इतना अनसेटिस्फैक्ट्रीनेस भरा हुआ है। क्यों अनसेटिस्फैक्ट्रीनेस भरा हुआ है? क्योंकि आपकी पढ़ाई पूरी हुई नहीं। आपको चाहिए एक मैजिकल स्टिक, और वो मैजिकल स्टिक जो आपको ये बताए कि फटाफट फटाफट ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो। ठीक है, मतलब वो उसने जो बताया वैसे ही फंस गया। और इंडिया की टफेस्ट एग्जाम में अगर बाय चांस वैसा फंस गया तो ठीक है, अदरवाइज नहीं फंसा तो क्या करोगे, नहीं फंसा तो क्या करोगे। इसलिए ये सारी चीज़ों से ज़्यादा अपने आप पे कॉन्फिडेंस रखो कि भाई ऐसा कॉन्फिडेंस रखो मैं अपना पढ़ते जाऊंगा। ओके, मैंने प्रायोरिटी बता दी। हाँ, कोई आपको अगर एनालिसिस बताता है, प्रायोरिटी बताता है, तो वो वीडियो जरूर देखो, वो सब्जेक्ट का एनालिसिस है, आपको गाइडेंस है। लेकिन ऐसे एक दो मिनट के वीडियोस जो है टेम्पररी आपको रिलैक्स कर देंगे, माइंड फ्रेश कर देंगे, लेकिन मन में अनसेटिस्फैक्ट्रीनेस रहेगा ही रहेगा। और फिर ये अनसेटिस्फैक्ट्रीनेस जो मन में रहेगा, फिर आप बार बार कोई दूसरा देखोगे, अरे यार कोई तो मोटिवेट कर दे, अरे यार कोई तो मोटिवेट कर दे, और इससे ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन बढ़ेगा। अभी सब सब चीज़ें बाजू में रखो। मैं आपको कहूँगा कि Social Media मत देखो। हाँ, कोई अगर फैकल्टी का एनालिटिकल वीडियो अच्छा मिलता है आपको, ओके, उसने प्रॉपर एनालिसिस करके दिया जैसे अभी हमने देखा, तो वो जरूर देखो जो आपको इंसाइट दे, जो आपको डायरेक्शन दे, ओके, जो आपको डायरेक्शन दे, ठीक है। तो दोस्तों मैं इतना कहना चाहूँगा कि टेंशन उसको ही आता है, स्ट्रेस उसको ही रहता है जो अपने फ्यूचर लाइफ के बारे में कॉन्शियस रहता है, क्योंकि उसको डर है यार मैं नहीं हो पाया तो क्या होगा। तो ये पॉजिटिव साइन है, ये निगेटिव साइन नहीं है। इसलिए ओके, इसको दो समझ के चलो। हाँ, इसमें आप एक काम कर सकते हो, इस, इसमें ओके टेंशन और स्ट्रेस को खत्म तो नहीं कर सकते, लेकिन कम करने के लिए पॉजिटिव थॉट रखो। पॉजिटिव थॉट कुछ ऐसे रखो कि भाई मैं एग्जाम तक पढ़ते रहूंगा और मुझे अभी टेंशन के लिए भी टाइम नहीं है, ओके, डरने के लिए भी टाइम नहीं है। इसलिए आप जो है कभी-कभी क्या होगा कि आप आंसर देखते वक्त कोई ऐसी ट्रिकी एडजस्टमेंट्स है जो आपको आ, हाँ अब देखो पॉजिटिव में एक एग्जांपल आपको बता दो कि कोई ऐसी ट्रिकी एडजस्टमेंट है जो आपको एकदम डरा दिया उसने कि यार ये तो मैंने सोचा ही नहीं था और ये ऐसा करना पड़ता है, एग्जाम में आ गया तो मैं क्या करूंगा। वो डर टेंशन को शूट कर देगा और पूरा दिन खराब कर देगा आपका। ओके, वो स्ट्रेस इतना बढ़ा देगा कि पूरा दिन खराब कर देगा। तो इस वक्त अपने आप को संभालो, इस वक्त आप अपने आप को ये कहो कि ठीक है मैं अभी कोशिश कर रहा हूं ना, और समझ लो ये आ गया तो चलो मैं तो क्लियर हो गया, ये आ गया, और इसके अलावा कोई और ऐसा आया कि जो आपने कभी एक्सप्लोर नहीं किया होगा, आपने कभी वो देखा नहीं होगा, तो भाई साहब मैं 40 का ही लिखूंगा पेपर, बस 10 मार्क ऐसी चीजों के लिए छोड़ दिए। 40 में से 35 क्यों नहीं, 40 में से 35 क्यों नहीं, अपने आप को पूछो। तो जब भी ऐसे एक दो चीजें आती है, क्योंकि आप मॉक टेस्ट पेपर देखोगे ना तो आपको समझ जाएगा, आप पढ़ता इतना पढ़ते हो, इतना समुंदर जितना पढ़ते हो, और पूछा जाता है इतना छोटू सा पानी, हाथ में पानी, समुंदर जितना पढ़ते हो। तो जब आप ये देखोगे कि ठीक है ना यार, हर, हर एडजस्टमेंट ऐसी टफ नहीं आएगी, टफ नहीं आएगी, अगर आ भी जाता है तो ठीक है यार, बाकी 40 में से 35 क्यों नहीं। ऐसी छोटी-छोटी बातों पे पॉजिटिव थॉट्स को कलेक्ट करो, क्योंकि जितने आप पॉजिटिव थॉट्स को कलेक्ट करोगे उतना निगेटिव थॉट्स ऑटोमेटिक कम होंगे, वो जाएंगे नहीं। अगर आप ये सोचोगे कि निगेटिव थॉट्स चले जाना चाहिए और चले जाने के लिए आप जो है ओके इंस्टा देख रहे हो, आप जो Social Media देख रहे हो, आप जो है एक एक दो दो मिनट के मोटिवेशन देख रहे हो, टेम्पररी जाएंगे, पर टेंशन डबल स्पीड से आएगा अगर आपका टाइम वेस्ट हो गया तो डबल स्पीड से आएगा। इसलिए ओके आप अपने खुद टीचर हो, आप अपने खुद पॉजिटिव थॉट्स को डेवलप करो। बिंदास, मैं आपको कहूँगा कि अपने आप को मत बांधना, बिंदास जो है ओके जो ये थॉट रखना कि मैं बिंदास लिखूंगा यार, पर बड़ा अच्छा लिखूंगा, पता नहीं लेकिन मैं बिंदास और बड़ा अच्छा लिखूंगा, मुझे अभी सिलेबस को कंप्लीट करना है। ओके, ऐसे थॉट से चलोगे तो आपको डेफिनेटली बहुत फायदा होगा। दूसरी बात आपको ये बता दूं कि अभी एक बहुत ज़्यादा आप फील करोगे गिल्ट कि अगर मैं ऐसा कर देता, ऐसा पढ़ लेता, अगर टाइम वेस्ट नहीं करता तो आप जो है मैं आज ऐसा हो जाता। देखो जो मोमेंट पे जो करना था तब की मेंटल स्टेट स्टेट अलग थी। तब आप कितना भी अपने आप को ये करते थे, जैसे क्लास जब किया आपने तो क्लास के वक्त कितना भी आप अपने आप को समझाओ तब की मेंटल स्टेट ही अलग थी, तब आप अलग ही थे, आप अब वो हो ही नहीं जो तब थे। इसलिए सोचने से अब कोई मतलब नहीं, आप आज वही हो जो आपके साथ बीत रहा है, जो आपके साथ बीत रहा है। आज आपके साथ टेंशन है, स्ट्रेस है, बस आप यही हो, यही समझना। अब जो हो गया वो अब गया, वो है ही नहीं, आप कोई अब दूसरे ही पर्सन हो। इसलिए अभी के मोमेंट पे क्या हैंडल करना, इस पर ज्यादा सोचना। गिल्ट जितना करोगे उतना निगेटिविटी में जाओगे। एक चीज ध्यान में रखना कि वो वाला इंसान गया गया, आज जो मैं हूं बस वो हूं, जो आज टेंशन चल रहा है, स्ट्रेस चल रहा है, पढ़ाई चल रही है, मुझे आज इसको हैंडल करना है। जितना आप ऐसा सोचोगे उतना आपको हेल्प होगा, ठीक है। पास्ट बिल्कुल याद मत करना, पास्ट याद करने के लिए भी आपके पास टाइम नहीं है, ठीक है। तो चलो एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ आगे बढ़ना है। बिल्कुल जितना ज्यादा पॉजिटिव चीजें आप अपने ओके जो है ना थैली में डाल सकते हो, अपने कटोरे में डाल सकते हो, जहां से भी कुछ पॉजिटिव मिल जाए या अपने थॉट से पॉजिटिव मिल जाए, वो कलेक्ट करो इस मोमेंट पे, क्योंकि वो जितना कलेक्ट करोगे निगेटिविटी ऑटोमेटिक कम होगी, स्ट्रेस ऑटोमेटिक कम होगा, ठीक है। तो और जितना हो सके Social Media से दूर रहो। हाँ, कोई अगर दूर आप कोई अगर एक कोई आपको नॉलेजेबल वीडियो मिले, गाइडेंस वाला जो आपको इंसाइट दे, तो वो आप देख सकते हो, अदरवाइज Social Media से दूर रहो, ठीक है। और स्पेशली इंस्टा से तो दूर रहो अभी, ठीक है, डन। तो चलो बेटा, पूरे मेहनत के साथ, जोश के साथ आपको पढ़ना है। मेरी बेस्ट विशेष आपके साथ है। Thank you so much. इस बार gst में 80 पार। हाँ, और आपको बता दूं, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो सुपर थर्टी क्वेश्चन है, super thirty question one day marathon के वो ब-, लगभग बन चुके हैं। मैं उसका वन डे मैराथन का सेशन लूँगा अराउंड सात आठ तारीख के आसपास, तो वो मैं यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा, वो मैं यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा रिकॉर्ड करके। तो ये जो वन डे मैराथन सेशन है कि एक मैं सुपर थर्टी मास्टर क्वेश्चंस बना रहा हूँ कि ये क्वेश्चंस अगर आप कर लो, अगर आपने क्वेश्चन कर लिया होगा, ये क्वेश्चन कर लो, तो आपको कंप्लीट एक यहाँ पे कॉन्फिडेंस आ जाएगा और सब्जेक्ट का आपको, अ, पूरा गाइडेंस मिल जाएगा कि हाँ, एक आपको इतना तो कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि मेरे क्वेश्चंस ऐसे अच्छे से हो गए। ये मास्टर क्वेश्चंस क्या है, तो ये मास्टर क्वेश्चंस की जितनी भी सारी मैक्सिमम एडजस्टमेंट्स हैं, मैंने वो सारी एडजस्टमेंट इस मास्टर क्वेश्चंस में कवर करने की कोशिश की है, मैक्सिमम एडजस्टमेंट कवर करने की कर, आ, आ, कोशिश की है कि अगर आप ये कर लो तो आपको एक कंप्लीट सिलेबस का व्यू मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों, वो क्वेश्चन आएगा, तब तक आप सारे चैप्टर्स रिवाइज कर लो, आरटीपी देख लो, क्वेश्चन देख लो, फिर मास्टर क्वेश्चन हम करेंगे। डन। सो, uh, उसके बारे में मेरा वीडियो आएगा, मैं आपको बताऊंगा। आज का सेशन यहीं एंड करते हैं और इस तरह से हमने हमारा रैपिड रिवीजन कंप्लीट कर लिया। आई होप आपने बहुत एंजॉय किया होगा। क्वेश्चनर का मैंने सारा डिस्क, अ, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, क्वेश्चनर भी आपने मेरे साथ कंप्लीट कर लिया होगा और आज हमारी आरटीपी खत्म हुई और इस तरह से हमारा रैपिड रिवीजन 4.0 खत्म हुआ। Thank you so much, all the best. पर मैं आपके साथ हूँ और एग्जाम के आखिरी दिन तक आपके साथ रहूँगा, डरो मत। ओके, कोई है जो तुम्हारा ख्याल रख रहा है। Thank you so much.